सदाहर चेरा की जैना तेम तेरा हमारी राम जी सो राम राम कयो जी हनवा सीताराम सीताराम गाओरे गाओरे पवन तनय संकट हरन मंगलि मूर तेरों राम लखन सीता सहत हिर्दे बसों सुर्भू बुली अनंत बलमंत अनुमंत लाने की जाएं बुली भागवत भगवाने की जाएं बुली सद गुर्दे भगवाने की जाएं कि जासे की जाएं बुली भागवत भावांस क्रिष्ना गोबिन्द गोबिन्द कॉपालकारण दिला Krishna Govinda, Govinda, He Gopalena Dela, He Krishna, Govinda, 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 Gopalena Dela, Krishna, Govinda, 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 प्रिष्ण गुविल्द नदला प्रिष्ण गुविन्द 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 गुपालन दला प्रिष्ण गुविन्द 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 गु कर दो चर दोगा कर दो जो हुआ जो कर दो है अम्हरे हे अम्हा जॉलमा लिनीन महारतने सुरीन महां सर्वूप जारार्धे गंधाख्छा संभूजे आमें हरे हे अम्हा जंद्रमा मना सोजा दक्षण्षो हो सूर्जो अजायता श्रोद्राद्वा युशवराणश मुखातिक निराजायत सिरी भागवत भगवाने की आरिती पापियों को पाप से है तारिती सिरी भागवत भगवाने की है आरिती हो आरिती पापियों को पाप से है तारिती ये अमर ग्रंते ये मोंकि पंद्जी पंचम में दिराला नव जोते जगाने वाला हर नाम यही हर गाम यही हर गाम यही बागवत भगवत भगवत भी पापियों को पाप से है तारिती ये शात्य गीत पावन मुनीत पावन पंगों मिटाने वाला हर दर्स कराने वाला ये सात्य गीत पावन मुनीत पावन पंगों मिटाने वाला हर दर्स कराने वाला ये सुख करनी है तो कोहर ली सुख करनी है तो कोहर ली सिरमत सोंतज की आरिती पापियों को पाप से है तारिती शी बागवत भगवत भगवत प्रवियों को पापों से है तारती ये मदर बोल मगपल्ट को ने सत्मार को बताने बाला बिगरी को बनाने बाला ये मदर बोल मगपल्ट सत्मार को बताने बाला सिरी राम यही खन श्याम यही प्रभ के महिमा की आरती पापियों को बाप से हैं तारते भागों को भगवाने की हैं आरती पापियों को बाप से हैं तारते पापियों को बाप से हैं तारते पापियों को बाप से हैं तारते करिपूदी गोग्रम खरुणांग तानम संसार सारम पुझ वेद्र हारम तुम्हेद यारम अवंभवानी शयतं तपामि दीव माना चपिता तुमेव तुमेव मन्दो जसका तुमेव मन्दी वेद्र हां दरवण नवना तुमेव सर्माम है म्दी वेद्र हारम अम्याद्र मज़न स्सका तुमेव तुमा सर्माम म्दी वेद्र म मम अरेयं मां जलेन सिंचली साणपूच्वे दिवा भिवन्दम ुबुदुदुदु याशूदाननाय धीमय तंनों क्रिष्णा प्रचोध याद हरीयाम प्रसभाण जाय है चविदमहें कृष्णा प्रयाय है चधीमय तंनों श्री राधा प्रचोध याद ना ला शुगसान्ध पुस्पाणि था कालोध भावानिचा उस्पान जल्मयादत्या ग्रहनम परमे ओम भगुदे पुराण पुरुसोत मायन महां मंत्र पुसवां जलें समर पयामे स्रीवां के व्याहिलाल की जै गिराजी महराज की जै पनुसोत हनुमान की जै स्रीमत भागुद महां पुराण की जै ब्याश जी महराज की जै सुक्देव जी महराज की जै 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 स्री राधे श्राधे स्री राधे वन्सी विभूसित कराम नवनीरदाभाद पीताम बराध अरुन बिंब फलाध रुष्ठाः पूरनेंदु सुंदर मुखाद अरविन्ध नित्राः कृष्णाद परम किमपी तत्वमहम नजाने वन्दे व्रिंदावनाम नन्दाव राधे काम परमी स्वरी गोपिकाम परमाम शुद्धाम आहलाद नीम सक्तिरूपिनीम अहलाद नीम भक्तिरूपिनीम गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णू गुरुर देवु महेस्वरह गुरु हु साक्षात्पर ब्रह्मा तस्मै स्री गुरवे नमाः तस्मै स्री गुरवे नमाः बूलिये स्रीमद भागवत भगवान की स्री रमन बिहारी लाल की स्री बांके बिहारी लाल की राजा राम चंद्र की पवंसुत स्री हनुमान जी महराज की उमापत महादेव की स्री द्वार कादीस भगवान की स्री गिर्राज महराज की स्री यमुना महरानी की स्री ब्रिंदावन धाम की स्री अयुद्या धाम की स्री सद्गुरुदेव भगवान की सरव संत हरी भक्तन की आज के आनन्द की जे जे स्री रादेव स्रीमद भागवत कथा सब्तम दिवस की कथा मुक्ती की कथा है मुक्ती सकंध की कथा है ज्यान की कथा है तो जैसा के हम सब लोग जानते हैं आज कथा का विस्राम दिवस है और स्री अयुद्या धाम की परम पावन भूमी पर ये स्रीमद भागवत कथा का इसको बंद करो भई बहुत धुंगाडे उठ रहे हैं सांस में जा रहा है तो प्रेम से बुलो राज है तो जैसा के हम सब लोग जानते हैं कि स्री अयुद्या धाम की परम पावन भूमी पर ये स्रीमद भागवत कथा का दिव्ब आयोजन संपन हो रहा है भगवान स्री राम की परम पावन भूमी पर कथा करने का और भगवान स्री राम लला के अपने उन रूप में विराजमान हो करके और उनके दरसन करने का सोभाग्य हमें भी भगवान ने प्रदान किया हमारे साथ हमारे परिकर को भी ये सोभाग्य प्रदान किया तो जैसा कि आप हम सभी के गले में आज ये एक पीला साथ दुपट्टा देख रहे हो तो ये इस बात की निसानी है सूचक है प्रतीक है प्रत्यक्ष प्रमान है के आज हम भगवान स्री राम के दरसन करके आए हैं और भगवान स्री राम की प्रसादी भी इस दुपट्टे के रूप में हम सभी को वहां से प्राप्त हुई और क्या दिव्य ये भगवान स्री राम का प्रसाद है यही हमारा आभूसन है जिस आभूसन को धारण करके हम सब लोग आज विभूसित हो रहे हैं तो इससे बड़ा सोभाग्य और हमारा क्या होगा कि भगवान राम की परंपावंधरा पर कथा करने का सोभाग्य और भगवान स्री राम के दरसन करने का सोभाग्य और इतने आनंद में दरसन इतने आनंद में दरसन जिसका बखान जो है सब्दों के माद्यम से नहीं किया जा सकता भगवान स्री राम के दरसन जो करता है वो भगवान स्री राम को बस देखता ही रहता है देखता ही रह जाता है क्या अद्वुत अलोकिक भगवान की दिप्य वो जहांकी है दिप्य वो छटा है अभी भी हमारे मन में मस्तिस्क में हमारे हिरदे में हमारी स्मृती में अभी भी वही अयुत्या का स्री राम मंदिर का भवन स्री राम मंदिर का प्रांगर और सामने स्वर्ण का चम चमाता मुकुट लगा करके भगवान स्याम वर्ण धारण करके हमारे स्री रगुनाथ जी खड़े हैं स्री राम जी खड़े हैं रगुनंतन खड़े हैं तो उनकी क्या दिव्य छटा है उसका अलुभव अभी भी हम यहां कथा के मंचत से भी कर रहे हैं और वैसे भी पूरे साथ दिन हो गया तो पूरे साथ दिन भगवान स्री राम का ही ज़्यादा से ज़्यादा इस्मरण हुआ चिंतन हुआ और क्यों नहों क्योंकि राम हमारे आदर्स है राम हमारी मर्यादा है राम हमारा जीवन है राम ही हमारे अनादी है राम से ही हम है और राम ही वास्तम में सब कुछ है तो आईए भगवान की स्रीमत भागवत कथा में प्रवेश करने से पूर्व भगवान स्री राम को वंदन करते हुए हनमान जी को और भाईया लक्ष्मन जी को और सभी अवद वासियों को प्रणाम करते हुए हम लोग कथा में प्रवेश करेंगे हुआ हुआ है हो नगरी हो आयुद्यासी रगु कुल सा घराना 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 हो लच्छ मन सा घराना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीकाना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीकाना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीकाना हो नगरी हो आयुद्यासी रगु कुल सा घराना हो रगु मुल सा घराना हो लच्छ मन सा भाई हो लच्छ मन सा भाई हो को सल्यामाई हो को सल्यामाई हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीकाना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीकाना हो दूज़ मेरा ठीकाना हो भाई हो तो एक जहां मेरा ठीकाना हो तो भाई हो इसमार को बनात्र लोच्छ में भाई हो कर दो कर दो ओ त्याग भरत जेसा सीता सीनारी हो सीता सीनारी हो सीता सीनारी हो और लब कुस के जैसी संतान हमारी हो चरण हो राघब के जहां मेरा ठिकाना हो और चरण हो राघब के जहां मेरा ठिकाना हो कर दो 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 दो स्रथा हो स्रवण जैसी स्रथा हो स्रवण जैसी स्रथा हो स्रवण जैसी स्रथा हो स्रवण जैसी स्रवरीशी भाक्ति हो स्रवरीशी भाक्ति हो सबरी सी भाकती हो और हनुमत के जैसी निश्टा और सक्ती हो और हनुमत के जैसी निश्टा और सक्ती हो नगरी हो आयो ध्यासी नगरी हो आयो ध्यासी रगुकुल साधरा ना हो रगुकुल साधरा ना हो और चरण हो राधव के जहां मेरा ठेकाना हो और चरण हो राधव के जहां मेरा ठेकाना हो प्रण हो则 काना हो यारे हो राधव sup कर दो कर दो मेरी जीवन नईया हो मेरी जीवन नईया हो प्रभु राम खे वैया हो मेरी जीवन नईया हो मेरी जीवन नईया हो प्रभु राम के वैया हो और राम खे वैया हो और राम ख्रफा की सजा मेरी जीवन नईया हो रगु पुल सा घराना हो और रगु पुल सा घराना हो और चरण हो राघब के जह मेरा ठिकाना हो और चरण हो राघब के जह मेरा ठिकाना हो और चरण हो और राम खे बाल राम खेज़ दो राम और राम और राम कर दो कर दो सरयो का किनारा हो सरयो का किनारा हो निरमल जल धारा हो निरमल जल धारा हो और दरस मुझे भगवन हर घड़ी तुमारा हो तरस मुझे भगवन हर खड़ी तुमारा हो नगरी हो आयो ध्यासी नगरी हो आयो ध्यासी रगुल साघरा ना हो रगुल साघरा ना हो लच मन साघरा ना हो लच मन साघरा ना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीका ना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठीका ना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीका ना हो और चरण हो राघव के जहां मेरा ठीका ना हो बोलिये सियावर राम चंद्र भगवान की जै जै स्री रादे श्याव परम सोभाक्य का विसे है परम हर्स का विसे है मानव जीवन का सरवोत क्रिष्ट जो लाव है जो फल है वो केवल और केवल भगवान की कथा ही है सतसंग ही है कीरतन ही है जिसका लाव अभी अभी हम लोग अयुद्या की परंपावंधरा पर बैठ करके उठा रहे हैं और इस कथा के हमारे मुख्य यजमान हैं स्री राजकुमार सिंग जी, स्री मती रेखा सिंग जी, भेन भानुमती सिंग, सिवकुमारी सिंग और भान्ये स्री देवेंद्र सिंग, जै सिंग परधान जी, उसका मव सुन्तानपुर से और देवेंद्र सिंग जी परधान, फतेपुर सुन्तानपुर से स्री राम सिंग परधान जी, अमख हादुर सिंग, माता प्रसाद सिंग, राहुन सिंग और मुहम्मद जलील खाँ, मुहम्मद रफीक खाँ, एवं समस्त ग्राम वासी और स्री राजेस सिंग, रेनु सिंग, उधम सिंग, उन्नती सिंग, राजन सिंग, गुरिया सिंग, सक्ती कुमार सिंग, गोल्डी सिंग, अरुन प्रताब सिंग, कुसुम सिंग, एवं स्री देशराज सिंग और अमित सिंग और जिनके नाम हम नहीं बोल पाए हो या हमें याद न रहा हो तो वो भी अपने नाम जोड़ ले क्योंकि आप सभी भक्त जनों का प्रेमी जनों का इस कथा में तन से मन से धन से विसेश सहयोग है इस कारण आज सब्तम दिवस की मुक्ती सकंध की कथा सुनने के लिए हम लोग बैठे हैं और बड़ा ही आनन्द होने वाला है तो प्रेम से बुलो रा दे रा दे देखो कल जैसा के हम लोग स्रवन कर रहे थे क्या स्रवन कर रहे थे के हमारे नन्द के लाला बड़े हो गए द्वारिक अधीश बन गए और फिर द्वारिक अधीश का जो है विवाह संपन हुआ तो भगवान का पहला विवाह लक्षमी स्वरूपा भगवती रुकमिनी महरानी के साथ में संपन हो गया भगवान का दूसरा विवाह किसके साथ हुआ राजकुमार जी तो भगवान का दूसरा विवाह जामवंती के साथ में संपन हुआ भगवान का तीसरा विवाह सत्यभामा के साथ में संपन हुआ लेकिन कैसे हुआ तो देखो कथा है कि द्वारिका धीज के माथे पर एक कलंक लग गया कौन सा कलंक स्यमन तक मणी चोरी करने का राजा सत्राजित के भाई प्रसेन की हत्या करने का जबकि द्वारिका धीज का उससे किसी प्रकार का कोई लेना देना ही नहीं है लेकिन फिर भी अब कलंक लग गया तो लग गया तो द्वारिका अधीस ने सोचा कि हम इस कलंक को धोएंगे तो आज द्वारिका अधीस द्वारिका से निकले और सीधे गए है जंगल में जंगल में जाकर के देखा तो प्रसेन मरा हुआ पड़ा है लेकिन प्रसेन के पास में वो स्यमन तक मड़ी नहीं है जिसे है सिंग छुड़ा करके ले गया है तो द्वारिका अधीस समझ गए द्वारिका अधीस थोड़े से और आगे बढ़े तो द्वारिका अधीस ने देखा कि यहां सिंग भी मरा हुआ पड़ा है लेकिन स्यमन तक मड़ी यहां भी नहीं है तो द्वारिका अधीस ने सिंग से आगे है एक भालू के पैर देखे तो भालू के पैरों का पीछा करते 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 द्वारिका अधीस भालू की गुभा में पहुँच गए तो देखो यह भालू कोई और नहीं सक्ति कपूर जी यह भालू कोई और नहीं यह भालू जो है जामवंत जी ही है जो कि द्वारिका अधीस बनें और द्वारिका अधीस बनके हमारा मनोरत पूर करें तो जैसे ही द्वारिकादीस जामवंत जी की गुफा में अंदर प्रवेश किये तो द्वारिकादीस ने देखा कि एक परम सुंदरी कन्या उस चम चमाती हुई मणी के साथ में क्रीडा कर रही है द्वारिकादीस ने उस मणी को लेना चाहा इतनी देर में तो जामवंत जी ने पीछे से छलांग मारी और उछटी मार करके है दो-चार पटक तो जो है आनन भानन में जामवंत जी ने द्वारिक अधीस में लगा दी द्वारिक अधीस समले समल करके फिर द्वारिकादीज ने भी जामवंत जी की नस नस धीली कर दी 27 दिन 27 रात्री पर्यंत ये युद्ध चला और आज जामवंत जी की नस नस धीली हो गई अब किसी प्रकार की सरीर में कोई एनर्जी नहीं तो जामवंत जी समझ गए के हमारी भुजाओं की खुजली मिटाने वाला हमारी नस नस धीली करने वाला संसार में और कोई नहीं हो सकता ये तो मेरे रगुनाथ है ये तो रगुनंदल है ये तो भगवान स्रीराम है दोई जामवन्त जी ने द्वारिक अधीस के चरण पकड लिये प्रणाम किया सरेंडर किया माफी मागी और कहा कि प्रभू मैंने आपको पहचान लिया है आपके अलावा अरे लंका में भी रावन से लेकर के कुम्बकरण मेघनाद अक्षे कुमार जितने भी बड़े बड़े योद्धा थे जामवन्त जी के सामने सब फैल थे सब बेकार थे इसलिए तो जामवन्त जी युद्ध नहीं कर पाए लंका में भगवान की कोई सेवा नहीं कर पाए तो देखो आज भगवान के साथ युद्ध करके जामवंत जी का मनुरत पूर्ण हो गया और अब कनईया द्वारिक अधीस जब बापस आने लगे मणी की सारी कहानी द्वारिक अधीस ने जामवंत जी को सुनाई तो जामवंत जी ने कहा कि प्रभू आप इस मणी को ले जाओ और अपने माथे का कलंक आप धो लेकिन हमारी प्रार्थना आपसे ये है कि आप इस मणी के साथ साथ हमारी परम सुंदरी, परम गुणवती, संसकारी सुसील कन्या जिसका नाम है जामवन्ती तो जामवन्ती को भी अपने चरणों की दासी बना लो जामवन्ती को भी अपनी सेवा में रख लो और फिर आप मणी भी ले जाओ और हमारी पुत्री भी ले जाओ हम आजाद हो जाएंगे, हम स्वतंत्र हो जाएंगे तो हम भी भजन करेंगे और धीरे धीरे अपने स्वधाम गमन करेंगे तो भगवान ने जामवंत जी का परंपवित्र मनवचन देखा सोही भगवान ने जामवंती को सुईकार कर लिया बोलिये द्वारिकादीस भगवान की जय तो अब भगवान के कितने विवा हो गए भगवान के दो भिवाह संपन्न हो गए जामवंती को द्वारिकादीस ने द्वारिकादीस ने द्वारिकादीस छोड़ा और द्वारिकादीस छोड़ करके भगवान मनी लेके राजा सत्राजित के पास गए राजा सत्राजित के मुँपर मनी मारी फैंक करके ले इस मणी के लिए तू ने हमें सारी दुनिया में बदनाम किया जबके न तो तेरे भाई की हत्या हमने की और ना ही तेरी ही स्यमन तक मणी की चोरी हमने करी तो देखो मणी पाकर के राजा सत्राजित बड़ा लज्जित हुआ राजा सत्राजित ने सोचा के हमारे कारण और इस मणी के कारण द्वारे का अधीस की ही इतनी बदनामी हुई जबके द्वारे का अधीस का किसी भी प्रकार का कोई लेस मात्र भी हम से या हमारे भाई से या मणी से किसी प्रकार का कोई लेना देना था ही नहीं तो अपनी गंती का पस्चा ताप करने के लिए मावी प्रार्थना तो करी ही लेकिन साथ में एक निवेधन भी किया कि हे द्वारे काधित यदि आप चाहते हैं कि मैं ये जीवन सांती से खुसी से जी पाऊं तो मैं तभी मानूंगा कि आपने मुझे छमादान दे दिया है जब आप मेरी परम सुंदरी कन्या माने सत्य भामा को अपने चरणों में स्विकार करोगे तो भगवान में राजा सत्रा जितका लाला इसमें दिले लगा जोड़ी भगवान ने राजा सत्रा जितका परम सुंदर भाव देखा प्रेम वाला भाव देखा तो सत्य भामा को भी भगवान ने स्विकार कर लिया तो अब भगवान के कितने विवा होगे अब भगवान के तीन विवाह संपन हो गए बोलिये द्वारिका अधीस भगवान की जे अब तीन विवाह भगवान के हो गए और अब द्वारिका नगरी में बड़ी प्रसनता है बड़ा आनंद है भगवान कुछ दिन भाद इंद्र प्रस्थ आये प्री पांडवों के पास आये और पांडवों के पास आकर के भगवान भोग लगाए भोजन भी किये अनेकों प्रकार का वारतालाप राजी खुसी पूछे और फिर भगवान अरजुन के साथ में थोड़ा यमना महरानी के किनारे टहलने के लिए गए तो भगवान ने यमना महरानी के किनारे भी लीला कर दी क्या लीला कर दी कि भगवान ने अर्जुन से कहा कि हे अर्जुन तुम ऐसा करो हमें थोड़ा नित्य नियम करना है हम यहीं बैठ जाते हैं और तुम थोड़ा सा आगे तहले आओ तो भगवान वहीं रुख गए और अर्जुन को आगे भेज दिया तो देखो अर्जुन यमुना जी के किनारे आगे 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 चलते जा रहे हैं लेकिन अर्जुन ने आगे रास्ते में यमुना जी के किनारे एक बड़ा आस्चर देखा क्या आस्चर देखा कि एक परम सुन्दरी रूपवान गुणवती कन्या यमनाजी के किनारे बैठ करके भजन कर रही है कठोर साधना कर रही है तो अरजुन को बड़ा आस्चर रही हुआ क्योंकि देखो जंगल में जाकर के भजन करना माता बेहनों के लिए वर्जित है माता बेहनों का सबसे बड़ा भजन क्या है माता वेनों का सबसे बड़ा भजन है कि वो सबसे है पहले अपने पती की सेवा करे और पती की सेवा क्या है पती के हाथ पेर दबाना सेवा है लेकिन ये बहुत बड़ी सेवा नहीं है पती के लिए रोटी बनाना सेवा है लेकिन ये भी बहुत बड़ी सेवा नहीं है पती के कपड़े धोना भी सेवा है लेकिन ये बहुत बड़ी सेवा नहीं है तो महाराज फिर कौन सी बड़ी सेवा है वाकू हमें बताए देखो विवाह होने के बाद पतनी को अपने पती की ही आग्या में उसके मन के अनुकूल बन करके ही रहना चाहिए यही पती की सबसे बड़ी सेवा है यदि इस प्रकार से कोई ही पतनी अपना धीवन व्यतीत करती है तो पती चाहे कैसा भी हो पती नरक में जाए स्वरग में जाए भाड में जाए कुवा में जाए और चूले में निकरे लेकिन पतनी का कल्यान हो जाता है क्यों हो जाता है क्योंकि वो अपने धर्म का भली भांती पालन कर रही है अब कोई ठेका दोड़े ले लिया है कि पती धर्मात्मा ही हो अरे नजाने कितने कितने दुष्ट पतियों से पती व्रता नारियों का भी पाला पड़ा है जो बड़े बड़े भयंकर पियकड बड़े बड़े भयंकर वैस्या गामी बड़े बड़े भयंकर दकैड ऐसे ऐसे अत्याचारी दुराचारी पापाचारी व्यभिचारी पतियों की पत्नियों का कल्यान हुआ है क्यों कि पत्नी अपना धर्म अपना कर्तब अपना फर्ज जो है निभा रही है तो पती की समसे बड़ी सेवा क्या है उसकी आग्या का पालन करना उसके मन के अनकूल हमें रहना चाहिए तो अरजुन ने सोचा कि ये तो कन्या है इसका तो विवाह भी नहीं हुआ है तो इसे घर से बाहर आके तपस्या करने की आवस्यक्ता क्या है पूछा अरे भाई तू कौन है लाली कहां से आईए वहिया और यहां जंगल में तू कह कर रही है यहां तो बड़े-बड़े बबर सेर और बड़े-बड़े भुजंग रहते अरे कोई आगया पागल सेर रहा थी तुमार देगा खा जाएगा नजाने कितने मंचले भी आजाते नजाने कितने बड़मास भी इधर से उधर टहरते रहते तो देखो उस कन्या ने अरजुन को जो बताया है वही हम आपको बता रहे हैं स्री सुकुदेव जी महाराज कहते हैं कि हे राजर और स्री सूत जी महाराज कह रहे हैं कि हे सौन कादी रिसियो अहम देवस्य सवितुर दुहितापति मिझ्षती विजुनुम् वरेन्यम् वरदम् तपह परममास्थिताप तपह परममास्थिताप तो देखो अरजुन से उसने कहा कि भाईया अरजुन अहम देवस्य सवितुर दुहितापति मिझ्षती विशुनुम् वरेन्यम् वरदम् तपह परममास्थिताप मैं सविता की दुहिता माने मैं सूर्य की पुत्री यमराज की बहन यमना हूँ कालिंदी भी मेरा नाम है और मैं यहाँ यह जो कठोर साधना कठोर तप कर रही हूँ इसका एक मात्र जो रीजन है एक मात्र जो कारण है वो केवल और केवल यही है के विश्णम वरेन्यम मुझे भगवान विश्णू का मुझे भगवान स्री हरी का माने द्वार का धीस का वरण करना है और इसके लिए मुझे चाहे कितने भी जनम क्यों ने पड़ जाए जब तक द्वार का धीस मुझे वरण नहीं करेंगे जब तक द्वार का धीस मुझे ब्याह करके नहीं ले जाएंगे तब तक जो है मैं यहां से जाने वाली नहीं हूँ तो अरजुन ने कालिंदी का यमुना का भाव देखा और आकर के द्वार का धीस को बताया तो द्वार का धीस ने कहा कि तुमने उस बालिका की परिक्षा ली कि नहीं तो अरजुन ने कहा महराज हमने डराने की धमकाने की तो बहुत कोसिस करी लेकिन कोई भाइदा नहीं हुआ उसने कहे दिया है कि मैं मर जाओंगी मेरे प्राण निकल जाएंगे चाहे मुझे अनंत जनम क्यों न लेने पड़ जाएं मैं हर जनम में तपस्या करूंगी लेकिन विश्णुम वरेन्यम वरदम माने जब तक द्वारिक अधीस मेरा वरण नहीं करेंगे मैं कहीं भी यहां से जाने वाली नहीं हूँ तो भाईया ये कालिंदी को ऐसा क्या हो गया ये मुना को ऐसा क्या हो गया द्वारिक अधीस ने भी आकर के पूछा अरे भाई का है गयो हम तो तोते कभू मिले उनाएं तो कालिंदी ने कहा कि जूट मत बोलो जब तुम ब्रज में रहते थे जब तुम द्वारे का धीस नहीं बने थे तो हमारे किनारे पर ये जो अनेकों प्रकार की आपने लीलाएं की है अनेकों प्रकार का आपने ये जो वेणु का निनाद किया है इसी से तो हमारे दिल में, हमारे मन में, हमारे जीवन में तुमारे लिए ये अदभुत आलोकिक प्रेम जागृत हुआ है तो यमुना महरानी कह रही है कि ले गई ले गई वे हमारो दिल चीर कनहियां तेरी बाहां सुरिया मुमम हो ले गई ले गई रे हमारो दिल कीर कनहियां तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारों दिल खीर गणिया तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारों दिल खीर गणिया तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारों दिल खीर गणिया तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारों दिल खीर गणिया तेरी बासुरिया भुले गई ले गई डे हमारों तेल की हिर बिहारी तेरे बासुरिया भकले बिहारी बिहारी ने विस्टार ओपरायों तेल की हिर बिहारी बिहारी तेल के रे दिया भी जाल कि भी है और शाओ एक दिना में सुबह सवेरे तही बिलो बन लागी एक दिना में सुबह सवेरे तही बिलो बन लागी एक दिना में सुबह सवेरे तही बिलो बन लागी एक दिना में सुबह सवेरे तही बिलो बन लागी माखन तो में काड न पाई बेरन बन सी बाजी माखन तो में काड न पाई बेरन बन सी बाजी माखन तो में काड न पाई बेरन बन सी बाजी ओ तो बाजी रे बाजी रे खन खोल गनिया तेरी बाजुरिया हुले गई ले गई रे हमारों देल कीर कनिया तेरी बाजुरिया हो ले गई ले गई दे हमारों देल चीर बनाईया तेरी बाहा सुदिया थे बाहा सुदिया, बच्छ आहा पातुछ्छों है, मुजब समयर का बाहा सुदिया देल त्टा पेलियो भी कोने फ्षरई बाहा सुदिया अ nom देवी पूजन में चलीले पूजा की था देवी पूजन में चलीले पूजा की था मंदर तक में पहुच न पाई बीच मिले न दला मंदर तक में पहुच न पाई बीच मिले न दला मंदर तक में पहुच न पाई बीच मिले न दला मंदर तक में पहुच न पाई बीच मिले न दला मेरी भाईया दई है मरोड कनया तेरी बासुरिया मेरी भाईया दई है मरोड कनया तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारो दिल चीर कनया तेरी बासुरिया मुले गई ले गई रे हमारो दिल चीर कनया तेरी बासुरिया मुले बासुरिया मुले बास। झाल झाल एक बात मेरी सुन ले एक बात मेरी सुन लेका ना फिर मेरे ना पाओ एक बात मेरी सुन लेका ना फिर मेरे ना पाओ एक बात मेरी सुन लेका ना फिर मेरे ना पाओ जब जब बाजे मुरली तेरी पीछे दोड़ी आओं जब जब बाजे मुरली तेरी दोड़ी पीछे आओं जब जब बाजे मुरली तेरी दोड़ी पीछे आओं मेरा मन पे नहीं कोई जो ड़क नहीं आ तेरी बासुरिया मेरा मन पे नहीं कोई जो ड़क नहीं आ तेरी बासुरिया मेरा मन पे नहीं कोई जो ड़क नहीं आ तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारो दिल कीर गई आ तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारो दिल कीर गई आ तेरी बासुरिया ले गई ले गई रे हमारो दिल कीर गई आ तेरी बासुरिया हो ले गई ले गई रे हमारों तिन जीर बनाईया तेरी पासरिया बनाईया तेरी पासरिया जे जे स्री राधे श्याम तो प्रेम से बोलो राधे राधे तो देखो ये भगवान की परम प्यारी यमुना महरानी कालिंदी भगवान ने परिक्षा ली और जब परिक्षा में पास हो गई तो द्वारिका दीस यमुना महरानी को द्वारिका ले गए और ले जाकर के बड़ी धूम धाम के साथ में भगवान ने यमुना महरानी के साथ कालिंदी के साथ में विवाह संपन किया तो अब भगवान के कितने विवाह हो गए अब भगवान के पूरे चार विवाह संपन हो गए तो देखो भगवान का पांचवा विवाह भगवान का पाँचवा विवाह उज्जेन के राजा है विंद और अरविंद उनकी बहन है एक मित्र ब्रिंदा उसके साथ में संपन हुआ और एक है कौसल नरेश नगन जित जी जिनकी बेटी का नाम है सत्या देवी भगवान का पाँचवा विवाह उनके साथ में संपन हुआ एक है स्पुत कीरती जी उनकी बेटी है भद्रा तो भद्रा के साथ में भगवान का साथ में बिवाह संपन हुआ एक है मद्र नरेश तो मद्र नरेश की कन्या का नाम है लक्ष्मणा तो लक्ष्मणा के साथ में भगवान का आठवा विवाह संपन हो गया बोलिये द्वार का धीस भगवान की जै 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 स्रीरादे तो भगवान के कितने विवाह हो गए राजकुमार जी भगवान के आठ विवाह तो भगवान के आठ विवाह संपन हो गए लेकिन कहा जाता है सुना जाता है और पढ़ा भी जाता है कि भगवान के सोले हजार एक सो आठ विवाह हुए है तो भईया अभी सोले हजार एक सो ब्याह हमें और कराने है तो देखो कथा आती है कि भूमी का फुत्र है भौमासुर और भौमासुर सुभाव से राक्षस है दुष्ट है तो दुष्टों का सुभाव तो आप जानते ही है कैसा होता है दुष्ट राक्षस का मतलब है कि जो अपने पास है वो तो है ही लेकिन जो दूसरे के धन को भी अपना बनाने का हमेशा प्रयास करता रहता है और इसी उधेर बुन में लगा रहता है कि इसका घर कैसे हड़पा जाए इसकी जमीन कैसे हड़पी जाए इसका पैसा कैसे हड़पा जाए इसकी पत्नी कैसे हड़पी जाए तो इस प्रकार की वरती या प्रकृती के जितने भी ही नर होते हैं ये नर सरीर में सब राक्षस हैं दुष्ट हैं क्योंकि इनके जो कर्म हैं ये नर वाले या मानव या मनुस्य वाले कर्म नहीं हैं तो देखो सरीर तो एक जैसा ही होता है दुष्ट का भी और सजन का भी लेकिन करम के आधार पर अलग-अलग वर्ण हो जाता है अलग-अलग जाती हो जाती है अरजुन भले ही छत्री है राजपूत है लेकिन फिर भी भगवान उसे बार बार पंडित कह करके संबोधित करते हैं तो क्या भगवान पागल हो गए कि अरजुन को पंडित कह रहे हैं अरजुन को ब्रामण कह रहे हैं क्यों कह रहे हैं क्योंकि अरजुन के जो करम है अरजुन का जो जीवन है अर्जुन का जो चरित्र है वो वास्तम में एक वेदग्य, एक सास्त्रग्य, एक पुराणग्य, ब्राम्वन जैसा ही है इसलिए भगवान बारवार अर्जुन को गीता में भी और भी महा भारत में भी भगवान बारवार पंडित कहकर के भारत कहकर के कुंती पुत्र कहकर के संबोधित करते हैं तो देखो ये भूमी का पुत्र है भौमासुर है राक्षस है तो राक्षस चाहता है कि दुनिया की जितनी भी सुन्दर से सुन्दर कन्याएं हैं ये सारी की सारी कन्याएं केवल मुझे ही मिलें और किसी को न मिलें तो अब ऐसे आसानी से तो प्राप्त हो नहीं सकती तो उसने प्लान बनाया क्या प्लान बनाया कि अपने दूत लगाए भईया जाओ खोज करो और जहां जहां जो जो सुन्दर कन्या मिले उसे वहीं से उठाओ और उठा करके हमारे पास लाओ तो बहुत सारी कन्या तो अपने सेनिक दूतों के माध्यम से मगाई और बहुत सारी कन्या जो है स्वयम उठा करके लाया तो आज उसने हजारों की संख्या में कन्याओं को संचित किया है एकत्रित किया है और इधर नारजी के मन में आया कि यार संसार में किसी का एक विवाह हो जाए तो आदमी विचारा बड़ा परेशांसा रहता है कि यार मैं कौन से चक्कर में पड़ गया इससे तो पहले ही अच्छा था कम से कम हर तरह से स्वतंत्र था आजाद था और किसी प्रकार का कोई कमाने का टेंसन नहीं था लेकिन अब साधी व्याह करके तो बहुत बड़ी जिम्मेदाली आ गई है अब तो बिना कमाए बिना मेहनत किये अब जो है गुजारा नहीं होगा तो जो साधी का लड़ू खाता है वो भी पच्छताता है और जो नहीं खाता है वो भी पच्छताता है ये लड़ू ही कुछ ऐसा है तो हम क्या कह रहे थे भूल गे हाँ तो नारज जी के मन में हुआ कि संसार में किसी का एक विवाह हो जाए तो आदमी सोचता है कि कहां चक्कर में पड़ गया यार पहले एक एक था और हमारे द्वारिका दीस के आठ आठ विवाह हो गए तो जराद देखके तो आमें द्वारिका में जाएके के हमारे द्वारिका दीस आठ आठ पत्नियों के साथ कैसे रहते होंगे अब यहां संसार में तो काओ के दो विवाह है जाए ना दो और दोनों एक ही घर में उपर नीचे रहती हो एक नीचे रहती हो और एक उपर रहती हो तो सोचो पती की क्या हालत हो भाई उपर वाली कहेगी कि अच्छा उपरी रहना है आपको उपरी खाना है उपरी और नीचे वाली कहेगी कि अच्छा तुम्हारी इतनी मजाल के उपरी रहोगे नीचे आओ मैं खिलाओंगी आज कई बार हिसा भी हो जाता है कि ठीक है आज पती देवता बाहर काम करने गए और दोनों पत्नियों ने अपना मनौरत प्रकट कर दिया कि देखो आज जब साम को आओगे न तो आपकी पूरी सेवा मैं करूंगी फिलाना फिलाना हाथ पैर दवाना और भी जो भी होगी सब मैं करूंगी आपको सीधा बिना सोचे विचारे उपर आना नीचे नहीं हाँ हाँ ठीक है भागवान हम उपर ही आएंगे चिंता मताँ अब आदमी विचारा काम करने चला गया साम को बापस आया और जैसे ही उसने अपने घर का मुक्यगेट धीरे से खोला सो ही सैयोग बस जो है नीचे वाली को पता लग गया और उपर वाली तो उपर बैठके है इंतियार कर ही रही है लेकिन दवे पाव पती महराज जो है दो चार सीड़ी चड़के जो बीच में सिट धासा नहीं आ जाता है उस पे पहुँच गए अब इतनी देर में नीचे वाली पत्नी निकली अच्छा तुम्हारी इतनी हिम्मत मैंने क्या कहा था सुबह आज पराँटे में खिलाऊंगी आज तुम्हारे हाथ पेर में दबाऊऊँ तुम उपर जा रहे हैं और उपर वाली भी उधर से निकल करके आगे तो अब एक नजर नीचे देखे और एक नजर ऊपर देखे बिचारा बीच में लटके आप खरे तो करे ऊपर वाली चाहती है कि ये मेरा ही रहे थूस्तरी शाहती है कि ये मेरा ही रहे तो सोचो के दो रखने के बाद इतना जंजट है तो हमारे द्वारिक अधीज के पास तो आठा आठ रानिया है तो द्वारिक अधीज का क्या हाल होगा अब यही हाल देखने के लिए नारज जी के मन में कोटू हल हो रहा है नारज जी चाहते हैं कि देखूं तो सही हमारे द्वारिक अधीस का गुजारा कैसे हो रहा है तो आज नारज जी महराज द्वारिका में पधारे हैं स्रीमन नारायन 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 लेकिन द्वारिक अधीस को कानो कान ख़वर नहीं है वैसे तो हमेशा खवर करके आते थे आज द्वारिकाधीस को नहीं बताया है क्यों नहीं बताया है क्योंकि द्वारिकाधीस की परिक्षा लेने के लिए आए है द्वारिकाधीस का जीवन देखने आए है हर ग्रहस्ती वाला जीवन देखने आए है तो आज नारज जी दीरे दीरे हलके हलके कदमों से अंधेरे का फाइदा उठा करके और खिड़कियों से जरोखों से जंगलों से जालियों से जिस जिस रानी के भवन में ज्ञांक करके देखते हैं वही नारज जी को द्वारे का धीस दिखाई दे रहे हैं रुक्मनी महरानी के भवन में गए तो वहां मी द्वारिकादीस दिखाई दिए जामवंती के भवन में गए तो वहां मी द्वारिकादीस दिखाई दिए सत्य भामा के भवन में गए तो वहां मी द्वारिकादीस दिखाई दिए कालिंदी यमुना के भवन में गए तो वहां भी द्वारिका धीस दिखाई दे रहे है माने हर जबे द्वारिका धीस को देखा सोही नारजी समझ गए कि भाई द्वारिका धीस कोई साधारण नर नाली थोड़ए है ये तो साक्षात भगवान है त्रिलू का अधिपती है द्वारे का नाथ है ये तो मेरी गलती थी कि भगवान के प्रती मैंने मनुस्य बुद्धी करी तो देखो भगवान सब कुछ करने में समर्थ है ऐसा कोई कार नहीं है दुनिया का जो भगवान नहीं कर सकते भगवान सब कुछ कर सकते तो याद रखो हमें कभी भगवान की होड नहीं करनी चाहिए भगवान स्री कृष्ण ने जो किया है वो हमारे बसकी बात नहीं है भगवान स्री कृष्ण ने जो किया है वो हम न करें भगवान स्री कृष्ण ने जो कहा है वो हम करें भगवान राम ने जो किया है उसे हम करने का प्रयास करे तो भगवान राम ने जो किया और भगवान स्री कृष्ण ने जो कहा यही हमारे जीवन में आ जाए तो हमारा जीवन धन्य हो जाए तो प्रेम से बुलो राधे राधे तो इधर भौमासुर जो है सुन्दर सुन्दर कन्या इखटी कर रहा है इधर द्वारे का में नारज जी महाराज द्वारे का धीस के पास में आए और द्वारे का धीस का दिप्य दर्शन पाकर के नारज जी महाराज का जो अहंकार है या नारज जी महाराज का जो मोह था वो भी दूर हो गया भूलिये स्री मन नारायन भगवान की है तो प्रेम से बोलो राज है तो देखो इधर हमारे नारज जी महाराज द्वारे का धीस के चरणों में सरेंडर कर दिए और इधर भूमासुर ने हजारों की संक्या में कन्याओं को इखटा किया और आज नारज जी महाराज की मुलाकात जब द्वारे का धीस से हुई तो द्वारे का धीस को ख़बर दी क्योंकि सारी दुनिया की ख़बर हमारे नारज जी महाराज रखते है क्या ख़वर दी कि हे द्वारिक अधीस हे प्रभू हे गोविंद आपके रहते हुए यदि ऐसा अनर्थ होगा तो कैसे काम चलेगा अरे इस भूमी पुत्र भौमासुर को तो देखो न जाने कितने हजार कन्याओं का जीवन बरबाद करने पर तुला है महराज आप क्रिपा करो दया करो कैसे भी करके उन कन्याओं के जीवन को आप बचाओ तो द्वारिक अधीस ने कहा कि अच्छा ख़वर पक्की है बोले हाँ महराज हंड्रेट परसेंट पक्की है तो नारज जी महराज ने ख़वर दी और द्वारिक अधीस अपनी अलोकिक सेना लेकर के भौमासुर के यहां माने भूमी के नीचे जो भवन बना करके रखे हैं उनमें जाकर के भगवान ने आक करमन कर दिया तो कनया का द्वारिक अधीस का और भौमासुर का बड़ा भैंकर युद्ध हुआ सेना ने सेना को मार दिया और द्वारिक अधीस ने भौमासुर का उद्धार कर दिया बोलिए द्वारिक अधीस भगवान कीजे अब जैसे ही भौमासुर का उद्धार हो गया सो ही कन्याएं आजाद हो गई सब कन्याओं को कारागार से मुक्ट कर दिया लेकिन अब समस्या ये है कि वो कन्या विचारी जाएं तो जाएं कहां भगवान ने कहा कि देखो कन्याओं आप सब अब स्वतंत्र हो और अब जिसे जहां भी जाना है वो जा सकती है तो कन्याओं ने एक दूसरे की तरफ देखा और अपने मन ही मन में कहा कि हे द्वारिका अधीष हे गोबिन्द हे गोपाल अब हम कहां जाएंगे किसी को आए हुए साल हो गई है किसी को आए हुए दो साल हो गई है और किसी को आए हुए छै महीने हो गई है किसी को आए हुए डेड़ साल हो गई है अब सोचो कि किसी की बालका यदी दो साल डेड़ साल छै महीने या एक साल से घर से गाइब हो जाए और ढूडने पर भी न मिले और फिर अचानक आ जाए तो माता पिता का क्या हाल हो और फिर माता पिता की तो छोड़ो ये समाज वाले गली वाले मुहले वाले वैसे ही जीने नहीं देंगे नजाने कितने प्रकार के ताने मारते रहेंगे तो उन कन्याओं ने द्वारे का धीस से निवेधन किया क्या निवेधन किया कि क्रिष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रनतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमह हे गोविंद हे गोपाल अब तो हमने आपके ही नाम ये जीवन कर दिया है आपके चरणों में ही ये संपूर जीवन जो है अरपित कर दिया है अब आप जो है हमें सुईकार करो अपने चरणों की दासी बना करके रखो हमें द्वारिका में लेकर के चलो हम वहीं आपकी जीवन भर सेवा करेंगी भगवान ने नारीज जी की तरफ इसारा किया अरे महाराज आपने हमको कहां लाकर के फसा दिया अरे देखो तो सही ये कितनी है तो नारीज जी महाराज ने गुंती करी तो उन कन्याओं की गिंती निकली है पूरी 16100 तो अब कितने विवा हो गए भगवान के भगवान ने उन सभी कन्याओं को सुईकार कर लिया द्वारिका लेकर के गए और द्वारिका में खोब गाजे बाजे के साथ में बड़े आनंद के साथ में पान ग्रहन संसकार संपन हो गया बोलिए द्वारिका दीस भगवान की जै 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 स्रीराद हे तो भगवान के 16108 विवा हो गए आज 16108 रानिया भगवान की बड़ी प्रसन है बड़ी खुस है और यजुदा मैया को बदाई दे रही है कि देखले मैया तेरी क्रपा से यदि तू ऐसो लाल जो है नहीं जनती तो फिर हमें कहां से मिलतो तो यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी तो कितना सुन्दर भाव है कि मैया को शुब कामना दे रही है कि यसूदा मैया का लाल आज द्वारे का धीस बन करके इन 16108 रानियों को प्राप्त हो गया है यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी प्यारा लगी जग से न्यारा लगी यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी यसूदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगी कर दो कर दो कर दो मैया तेरे लाल के घुम्बराले बाल है मैया तेरे लाल के घुम्बराले बाल है काधा के सिर्फे मूर पंख प्यारा लगे काधा के सिर्फे मूर पंख प्यारा लगे यसुदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगे यसुदा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगे काधा के सिर्फे मूर प्यारा लगे मैया तेरे लाल के छोटे छोटे कान है मैया तेरे लाल के छोटे छोटे कान है चोटे छोटे कान है हां प्यारे प्यारे कान है चोटे छोटे कान है हां प्यारे प्यारे कान है काना के कान कुल प्यारा लगे यसुदा तेरा लाल बड़ा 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 प्यारा लगे लाल बड़ा लाल बड़ाई बैया तेरे लाल के छोटे छोटे हाथ है बैया तेरे लाल के छोटे छोटे हाथ है हाथों में इसके बंसी बड़ी प्यारी लगे हाथों में इसके बंसी बड़ी प्यारी लगे यह सोधा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगे प्यारा लगे जग से न्यारा लगे प्यारा लगे जग से न्यारा लगे यह सोधा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगे यह सोधा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगे यह सोधा तेरा लाल बड़ा प्यारा लगे यह सोधा लगे ये हो दो जल सुदा तिरो लाल बड़ा प्यारा लगी जल सुदा तिरो लाल बड़ा प्यारा लगी जल सुदा तिरो लाल बड़ा प्यारा लगी काना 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 जय जय स्री रधेश्या तो देखो भगवान के सोले हजार एक सो आठ बिवाह संपन हो गए तो प्रेम से बुलो राधे राधे और तत पस्चात स्री सुकदेव जी महराज ने जब राजा परीक्षित ने गुर्देव स्री सुकदेव जी महराज से पूछा के हे गुर्देव आपने हमें भगवान की बहुत सारी लीलाएं स्रवन कराई भगवान के बहुत परम लाडले भक्तों के चरित्र स्रवन कराएं बड़ा आनन्द आया भगवान की दयालुता भी आपने हमें दिखाई भगवान की क्रिपाल उता भी आपने हमें दिखाई लेकिन भगवान की दीन बंधुता अभी तक आपने हमें नहीं दिखाई तो जैसे ही भगवान की दीन बंधुता की बात करी सोही श्री सुकदेब जी महराज को भगवान के परंप्रिय लाड ले भक्त सुदामा की कथा भक्त सुदामा का चरित्र याद आ गया क्यों कि सुदामा चरित्र में भगवान की दीन बंधता का दर्सन है स्री सुदामा जी महराज दीन है और ऐसे दीन जो हरी नाम जपने वाले हैं भक्ती करने वाले हैं ऐसे दीनों के बंधू हैं भगवान द्वार का धीस ऐसे ही दीनों के बंधू है तो जैसे ही सुदामा की याद आई तो सुदामा का परंपावंचरित्र स्रवन कराया कृष्ण स्यासी सखा कस्चे ब्राम्हनो ब्रम्ह वित्मह विरक्तह इंद्रियार्थे सुद्ध्रसांता आत्म जितेंद्रिया तो देखो स्री सुदामा जी महराज का कैसा परंपावंचरित्र है बैसे तो सारी दुनिया में स्री सुदामा जी महराज को कोई गरीब समझता है या कहता है या कोई दरित्र समझता है या कहता है या कोई गरीब समझता है या कहता है लेकिन वास्तविकता ये है कि स्री सुदामा जी न दरित्र है न गरीब है और ना ही किसी प्रकार का स्री सुदामा जी महराज के पास कोई अभाव है क्यों नहीं है क्योंकि वो भगवान का भजन करने वाले हैं भगवान के प्रेमी हैं तो सबसे पहले तो हम गरीब और दरित्र की परिभासा समझें कि आखिरकार संसार में गरीब दरित्र कोन है दरित्र किसे समझना या कहना चाहिए तो देखो दरित्र की परिभासा है दरित्रा सीद माना सा वेप माना वेगम्यच माने दरित्रो यस्त्व संतुष्टः भगवान ने हमें खोब बढ़िया दिया है खाने के लिए भी रहने के लिए भी पहनने के लिए भी उपयोग के लिए लेकिन फिर भी हम अपने से संतुष्ट नहों करके हमेशा दूसरे को देख करके यही सोचते रहते हैं कि यार हमें भगवान ने कुछ नहीं दिया है इसे दिया है जो कुछ भी भगवान ने दिया है तो याद रखो के हमें भगवान ने जो भी दिया है जितना भी दिया है यदि हम उसी में संतुष्ट हैं तो हमसे बड़ा अमीर इस दुनिया में और कोई नहीं है और यदि हम संतुष्ट नहीं है तो चाहे हमारे पास हजारों करोड की ही संपत्ती अब भगव ही क्यों नहो फिर हमसे बड़ा दरित्र इस दुनिया में और कोई नहीं है तो याद रखो माता वेन भाई बंदो कि स्री सुदामा जी के पास भले ही संसार का धन दौलत वैभव नहीं है लेकिन सुदामा जी महराज को कोई लालसा या कामना भी नहीं है कि हमारे पास हो या स्री सुदामा जी महराज दूसरे के बैभव को देख करके या दूसरे के धन इस्त्री को देख करके कभी अपने मन में कोई ऐसा विचार भी नहीं आने देते कि ये हमारे पास भी हो या ये हमारा हो तो स्री सुदामा जी के पास जो कुछ भी है स्री सुदामा जी उसी में संतुष्ट हैं तुष्ट हैं पुष्ट हैं इसलिए स्री सुदामा जी दरिद्र नहीं है गरीब इसलिए नहीं है क्योंकि त्रिलो का अधिपती का जो चेला हो या भगत हो या प्रेमी हो तो सोचो कि सारी दुनिया का मालिक द्वार का धीस और उसका प्रेमी उसका भक्त कभी गरीब हो सकता है क्या अरे भाया उसके पास तो भंडार भरे रहते हैं काएके भंडार भरे रहते हैं असली धन के तो समझने वाली बात ये है कि महाराज फिर असली धन और नकली धन क्या है तो देखो ये संसार में जो कागज के नोट है सोना है, चांदी है, हीरे जवाराद जो कुछ भी है, जमीन जायदात, घर मकान या पसू धन या और कोई धन ये संसार का जो भी धन है, ये सब जूटा धन है क्यों? क्योंकि ये हमारे साथ रहने वाला या हमारे साथ जाने वाला नहीं है तो महाराज फिर असली धन सक्चा धन कौन सा है तो वो हमारे कबीर दास जी बता रहे है कविरा सब जग निरधन धनवन्ता नहीं कोई धनवन्ता सोई जानिये जाके राम नाम धन होई तो धनवान वही है जिसके पास राम के नाम का कृष्ण के नाम का धन है तो देखो स्री सुधामा जी के पास राम के नाम का कृष्ण के नाम का द्वार का धीस के नाम का इतना धन है इतना वही भव है कि अपने वही भव अपने धन के एक अंसमात्र से ही सारी दुनिया को धनवान बना सकते हैं स्री सुधामा जी के पास इतना धन है तो स्री सुदामा जी धरित्र नहीं है, स्री सुदामा जी गरीब नहीं है स्री सुदामा जी क्या है? कृष्ण स्या सीट सखा कस्चित भगवान स्री कृष्ण के सखा है और कैसे है? बुले ब्राम्वनों ब्रम्हवित्तमह स्री सुदामा जी सरीर से ब्राम्वन और ब्राम्वनों में भी करोडों ब्राम्वनों में कोई एक ऐसा ब्राम्वन होता है कि मनुस्यानाम सहस्रेशू कस्चिद्ध ततिसिद्ध यतताम अपिसिद्धानाम कस्चिन्माम वेतितत्वतह माने भगवान को जानने वाला पहचानने वाला ब्राम्वन ब्रह्मरूपी वित से कूट कूट करके जो लबा लब भरा हुआ है वही है असली ब्राम्वन तो स्री सुदामा जी कैसे हैं स्री सुदामा जी केवल ब्राम्वन नहीं स्री सुदामा जी ब्रह्मवित्तम है माने ब्राम्मणों में भी करोडों में एक ब्रह्मवित्तम होता है जिसके पास ब्रह्मरुन पीधानी है बाकी तो सब खाने कमाने और पेट बालने में ही लगे है लेकिन करोडों में कोई एक ऐसा ब्राम्मण होता है जो वास्तम में तेजस्वी होता है तपस्वी होता है यसस्वी होता है मनस्वी होता है उजस्वी होता है जिसे संसार का धन नहीं ब्रह्म रूंपी धन चाहिए जो के सुदामा जी के पास में है और कैसे है सुदामा जी तो बोले विरक्त है स्री सुदामा जी महाराज विरक्त है संसार में आसक्त नहीं है स्री सुदामा जी महाराज हमारी तुम्हारी तरह संसार में चिपके हुए नहीं है आसक्त नहीं है इसलिए विरक्त है इंद्रियार थेजी स्री सुदामा जी के सरीर में भी बिलकुल ऐसी ही इंद्रियां है जैसी हमारी और तुम्हारी है लेकिन हमारी इंद्रियां और हमारा मन जो है संसार के चक्र में लगा रहता है और स्री सुदामा जी का मन और स्री सुदामा जी की इंद्रियां जो है हमेशा ब्रह्म रूपी धन का ही संचय करने में लगी रहती है तो और कैसे है महाराज सुदामा मुले प्रसांत आत्मा जितेंद्रिया स्री सुदामा जी महाराज केवल सांत नहीं प्रसांत है सांत से भी बहुत आगे बढ़ करके प्रसांत और कैसे है मुले जितेंद्रिया हमारी और तुम्हारी इंद्रियां हमारे अपने वस में नहीं हैं लेकिन स्री सुदामा जी महाराज की इंद्रियां उनके अपने वस में हैं इसलिए स्री सुदामा जी महाराज जो है जितेंद्रिय हैं लेकिन अब ये सब तो ठीक है महाराज की सुदामा जी जितेंद्रिय हैं सुदामा जी विरक्त हैं स्री सुदामा जी महराज पवित्र हैं स्री सुदामा जी महराज बहुत बड़े महापुरुस हैं लेकिन महराज संसार में तो संसार के धन भईभव से संसार की वस्तू और पधार्थों से ही काम चलता है जो कि सुदामा जी के पास या सुदामा जी के घर में नहीं है तो सुदामा जी अकेले नहीं सुदामा जी की एक पत्नी भी है जिसका नाम है सुसीला तो सुसीला बिचारी नजाने कितने वरसों से सुदामा जी के साथ रह रही है और बड़े प्रेम से गुजारा हो रहा है लेकिन आज स्री सुदामा जी महराज जब घुम फिर करके आए घर तो स्री सुदामा जी महराज ने कुछ ओरर कर दिया सुसीला को लेकिन घर में महराज हर वस्तू का हर पदार्थ का इतना अभाव है कि न आटा है न दाल है न चाबल है न चीनी है न घी है न गैस है कुछ भी तो नहीं है तो आखिरकार सुसीला भी विचारी सुदामा जी को कहां से चाए बना करके दे कहां से भोजन बना करके दे तो सुसीला को भी अच्छा नहीं लगता है सुसीला को भी बड़ा बुरा लगता है लेकिन करे तो करे क्या अब संसार का धन कहां से आए भईभब कहां से आए तो सुसीला ने सुदामा जी महराज को बड़ी जोर से भटकार लगाई डांटा तो सुदामा जी ने कहा कि कोई बात नहीं भागवान हमारी गलती है हमें तुम से कुछ कहना ही नहीं चाहिए था लेकिन कोई नहीं जैसी ठाकुर जी की इच्छा तो देखो कई बार तो ऐसे ऐसे दिन भी आ जाते हैं सुदामा जी के जीवन में कि कई बार ठाकुर जी का केबल जलका ही भोग लगा करके सुसीला को और सुदामा जी को रात्री में विस्त्राम करना पड़ता है तो ऐसी हालत है यदि संसार की दरश्टी से देखा जाए आज सुसीला को पता लगा है अपनी पड़ोसिन से क्या पता लगा के हमारे पती देव का कोई लंगोटिया यार है जिसका नाम है स्री कृष्टन बचपन का सखा है साथ साथ पढ़ा है और आज जो है दैव योग से वो द्वारिका का राजा बन गया है तो आज कल उसका नाम है स्री द्वारिका धीस महराज बोलिए स्री द्वारिका धीस जी महराज की जै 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 स्री राजे सुसीला ने आकर के सुदामा जी को कहा के है हे पती परवेस्वर आप क्यों अपने मित्र के पास नहीं चले जाते इतना पैसे वाला है इतना भईभव साली है और आखिरकार वो राजा है उसके पास क्या कमी है यदि आप द्वारिका चले जाएं तो मुझे लगता है कि तुम्हारा मित्र जो है तुम्हारी हालत देख करके जादा नहीं तो दस वीस किलो सोना चांदी तो दे ही देगा क्योंकि उसके यहां तो ट्रक के ट्रक महराज भंडार भरे पड़े है राजा महराजाओं के यहां क्या कमी होती है तो माराज यदि आप दस पांच किलो सोना चांद ही भी ले आओगे तो हम दोनों पती पत्नियों का जीवन बड़े आराम से कट जाएगा तो सुदामा जी ने कहा कि देख भागवान यदि तू चाहती है कि मैं अपने मित्र के पास मागने के लिए जाओं तो मैं कदापी नहीं जाओंगा और यदि तू कहती है कि मैं अपने मित्र के पास दरसन करने के लिए जाओं उससे मिलने के लिए जाओं तो मैं चला भी जाओंगा लेकिन अब सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि मैं जाओं भी तो कौन से मुख से जाओं क्योंकि सास्त्र ऐसा कहता है महापुरस ऐसा कहते है कि गुरू जी के पास जाओ तो खाली हाथ कभी मत जाओ मित्र के यहां जाओ तो खाली हाथ कभी मत जाओ मंदिर में जाओ तो खाली हाथ कभी मत जाओ किसी आचार ब्राम्वन के पास जाओ तो खाली हाथ कभी मत जाओ अपनी नातेदारी रिस्तेदारी में भी जाओ तो कभी खाली हाथ मत जाओ क्योंकि खाली हाथ जाओगे तो हर जगे से खाली हाथ ही आओगे और यदि ही कुछ मुठी में ले जाओगे और ले जाकर के वहां प्रस्तुत कर दोगे, दान कर दोगे, या परोज दोगे, तो फिर वहां से भी जोली भर के लाओगे तो भागवान अब हम जाएं भी तो कौन से मुक्से जाएं हमारे पास, हमारे घर में तो कुछ है ही नहीं ले जाने के लिए तो सुसीला ने कहीं महराज, आप जाने की तैयारी तो खरो, बागी विवस्था तो मैं कर दूँ, तो इधर सुदामा जी ने कहा कि हम तो तैयारी रहते हैं, अब हमारे पास कोई इतने जादा लटता खपड़ा तो है ना है कि अब जी जो पहर राखे का हैं, जिनों हम उतार और फिर दूसरे हम बदले, तो इतने लटता तो हम पहतना हैं बाई, एक ही जोड़ी नों, कहके महीना लटकाए कि राखता हैं, अब जी हूँ भटे तूटे सड़े गले से हैं, तो हम तो तैयार हैं, तो कर विवस्था, तो सुसीला घर से बाहर जाती है, और घर से बाहर चार घरों से चार मुठी चावल लेकर आती है, और एक सड़े गले से कपड़े में ही चार जगे बानती है, अलग अलग घञांते, अलग अलग पोटली बना देती है, स्री सुदामा जी महाराज को देती है और स्री सुदामा जी महाराज उस पोटली को अपने कंदे पे डालते है और लठिया ले करके स्री सुदामा जी महाराज धीरे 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 द्वारिका के लिए प्रस्थान कर रहे है स्री सुदामा जी महराज के चरणों में चपल नहीं है स्री सुदामा जी महराज के चरणों में खडाऊं भी नहीं है स्री सुदामा जी महराज के चरण नंगे है आज चलते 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 नजाने कितने कंकड लगे नजाने कितनी लकड़ियां तूटी पैरों में न जाने कितने कांटे लगे न जाने कितने कील चोबा कुछ गए स्री सुदामा जी महराजी के पैर बड़े भैंकर घायल हो गए खून निकलने लग गया विबाईया फटने लग गई और चलते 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 धोताएं ते सांज है गई लेकिन स्री सुदामा जी महराज जो है अबई तक द्वार का नगरी में नाएं पहुंचे बोलिए स्री सुदामा जी महराज की जे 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 स्री रादेश लाइट को पका कर दो ये दिक्कत करेगा जे जे स्री रादेश लादेश तो देखो धोताएं ते सांज है गई चलते चलते लेकिन सुदामा जी महराज अबई तक द्वार का नाएं पहुंचे स्री सुदामा जी महराज जंगल में पहुंच गए और जंगल में नदी पड़ी स्री सुदामा जी महराज के सामने तो अब रात्री हो गई है और रात्री का विस्राम स्री सुदामा जी महराज ने उस नदी के किनारे ही कर लिया है दो तायते सां तक सुदामा जी महराज ने कचु खाया पिया भी नहीं है अब खाएंगे पीएंगे कहां कचु मिला ही नहीं है तो नदी का ही जल पी करके गुजारा किया भूख भी बड़ी जोरकी लगी है और ठकान भी बड़ी जोरकी हो गई है तो स्री सुदामा जी महाराज वही इतना बड़ा पत्थर नदी के किनारे लगा करके और तकिया बना करके लेट गए लेटे लेटे अपने मन में स्री सुदामा जी महाराज सोच रहे हैं कि हे द्वारे का अधीस हे स्री कृष्ण हे गोविंद हे गोपाल भाई हमन तो अपनी तरफ दे खोब जोर लगाए लो खोब कोशिस कर लई लेकिन हम तो तेरी द्वारे का नगरी अपने पुरसार्थ से नहीं पहुँच पाए देख लाला अब हम सरेंडर कर रहे हैं अब हम प्रणपात कर रहे हैं अब तू जाने तेरो काम जाने अब हमारे बस भी बात नहीं है तो ऐसे ही द्वारे का धीश से प्रार्थना करते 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 और स्री सुदामा जी महराज की आँख लग गई स्री सुदामा जी महराज की आँख लग गई तो भगवान द्वारिक अधीस ने काम कर दिया क्या कर दिया कि भगवान द्वारिक अधीस ने योग माया को आदेश कर दिया और योग माया ने स्री सुदामा जी महराज को उठा करके जंगल से नदी के किनारे से सीधा द्वारिका नगरी में सुला दिया और आज प्रात है काल जब स्री सुदामा जी महराज की आँखें खुली तो स्री सुदामा जी महराज को विस्वास नहीं हो रहा है कि ये हम कहां आ गए हम सोए तो थे राज कुमार जी जंगल में नदी के किनारें लेकिन हमारी जब आँखें खुली सुन्दर नर नारी देवता समान दिखाई दे रहे हैं और बड़े भवनों के जो मुख्य द्वार होते हैं वो भी दिखाई दे रहे हैं बहुत सारी गईया मैया भी दिखाई दे रहे हैं संत ब्राम्भन भी दिखाई दे रहे हैं और भी न जाने कितने संब्रांत प्राणी दिखाई दे रहे हैं ये तो कोई नगर लग रहा है ये तो कोई पुरी लग रही है आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है हमें विस्वास ही नहीं हो रहा है तो देखो स्री सुदामा जी महराज को विस्वास नहीं हुआ तो स्री सुदामा जी ने सोचा कि थोड़ा सा आगे चले और आगे चल करके काउ से पूछ ले थे तो स्री सुदामा जी महराज धीरे धीरे हलके हलके कदमों से आगे बढ़े और आगे बढ़ करके स्री सुदामा जी महराज ने दो चार लोगों से पूछा क्या पूछा अरे भाईया ये कौन सी नगरी है अरे भाईया ये कौन सी पुरी है तो प्रतेक व्यक्ती ने कहा कि बाबा ये द्वार का नगरी है ये द्वार का पुरी है तो स्री सुदामा जी ने कहा कि अच्छा भईया तो हम द्वारे का पुरी द्वारे का नगरी पहुँच गए भूले हाँ बाबा तुम द्वारे का पुरी ही द्वारे का नगरी पहुँच गए तो सुदामा जी ने कहा कि फिर तो यहां हमारे कनिया का भवन होगा फिर तो यहां हमारे कृष्ण का द्वारिक अधीस का महल होगा क्योंके हमारा द्वारिक अधीस यहां का राजा है तो दो चार लोगों से पूछा भईया यहां का राजा कौन है तो लोगों ने भगवान का नाम बताया द्वारिक अधीस बताया कृष्ण बताया तो स्री सुदामा जी ने कहा भईया हमें उससे मिलना है उससे मिलने का रास्ता कोई दरवाजा हो तो हमें बताओ तो लोगों ने इसारा कर दिया और अब धीरे धीरे स्री सुदामा जी महराज आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और साथ में स्री सुदामा जी महराज द्वारे का दीज़ का बड़ा सुन्दर कीरतन भी कर रहे हैं द्वारे का दीज़ का नाम भी ले रहे हैं और आगे की तरफ दीरे दीरे है स्री सुदामा जी महराज द्वारे का के मुख्य दरवाजे की तरफ बढ़ रहे हैं बोलिये श्री द्वारिका धीस भगवान की जए तो देखो इधर द्वारिका के अंदर द्वारिका धीस अपने राज सिंगहासन पर विराजमान है अपनी भगवती रुक्मणी महरानी के साथ राज सिंगहासन पर द्वारिका धीस विराजमान है और इधर उनका प्रीय भक्त सुदामा जो है द्वारिका दिश से मिलने के लिए धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है आगे चल रहा है और अब चलते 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 है स्री सुदामा जी महाराज द्वारिका के मुख्य दरवाजे पर पहुँचे हैं द्वारिका के मैन गेट पर पहुँचे हैं वहां जाकर के द्वारपालों के साथ में स्री सुदामा जी महराज ने वारता लाप किया है और स्री सुदामा जी महराज ने द्वारपालों से पूछा है कि भाईया क्या ये हमारे स्री कृष्ण की नगरी है क्या ये हमारे द्वारे का अधिस की ही पुरी है तो द्वारपालों ने कहा है कि हाँ वो सब तो ठीक है लेकिन तुम कौन हो महराज तुम कौन हो बाबा कहां से आए हो क्या चाहिए तो स्री सुदामा जी महराज ने कहा कि मैं द्वार का धीस का स्री कृष्ण का बड़ा ही लाडला लगोटिया यार हूँ तो द्वार पालों को स्री सुदामा जी महराज की इस बात को सुन करके बड़ी हसी आई और द्वार पालों ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम्हारे जैसा एक भूखा नंगा फटे तूटे कपड़े बाला ऐसा व्यक्ति हमारे द्वार का धीस का भक्त कैसे हो सकता है हमारे द्वार का धीस का यार कैसे हो सकता है क्योंकि हमारे द्वारे का अधीस के पास तो बड़े बड़े राजा, बड़े बड़े महराजा, बड़े बड़े चक्रवर्ती सम्राट, बड़े बड़े राजा, धी राज, बड़े बड़े मंत्री, संत्री रोज आते रहते हैं लेकिन तुम्हारे जैसे मित्र हमारे द्वार का धीस के हमने तो कहीं देखे नहीं तो देखो भाईया याद रखो यस्या हमनुक्रहनामी हरिस्ये तधनम सनई ततो धनम त्यजन्त्यस्या स्वजना दुख दुख धितम भगवान कहते हैं कि जिसे मैं सुईकार करता हूँ उसका सारा धन भैभव मैं अपने पास खीट लेता हूँ ताकि वो मेरी सरण में आ जाए मेरा भजन करे और आनंद में लीन हो जाए इधर द्वारपालों ने जा करके अंदर द्वार का धीस को सूचना दी द्वार का धीस को बताया के है द्वार का धीस छमा करना कोई फटा तूटा सा कोई बाबा सा आया है लत्ते कपड़े बड़े मेले कुचेले हैं लेकिन वो आपको अपने बच्पन का सखा कह रहा है अपना यार कह रहा है अपना मित्र कह रहा है और अपना नाम जो है सुदामा बता रहा है तो जैसे ही द्वार का धीस ने सुना कि सुदामा तो देखो हमारे द्वार का धीस सुनते ही दोड़े चले आये मोहन द्वार का धीस कथा नहीं सुन रहे है तो देखो जैसे ही द्वार का धीस ने सुना सुनते ही दोड़े चले आये मोहन लगाया गले से सुदामा को मोहन हुआ रुकमिनी को बड़ा ही अचंभा ये महमान कैसा अजीब आ गया है ये महमान कैसा अजीब आ गया है तो देखो जैसे ही स्याम सुन्दर ने जैसे ही द्वार का धीस ने जैसे ही मोहन ने सुना कि मेरा मित्र आया है सुदामा आया है सो ही दोड़े चले गए और जा करके मुख्य दरवाजी पर मैन गेट पर सुदामा को अपने हिर्दे से लगाया और हिर्दे से लगा करके सुदामा को ले करके आये और अपने सिंहासन पर बिठाया अरे भहिया तू इतने दिनन से कहा हो ये तेरी कहा दसा है रही है मोगू तेरी ये दसा देखके बड़ो कस्ट है रहो है अरे लाला तू तो मेरे बच्पन को यार है सुदामा मित्र से कभी कचु छुपाते नहीं है पतो है चों किस-किस को पतो है कि मित्र से कचु छुपानो नहीं चाहिए गुरु से कपट मित्र से चोरी और के होए निर्धन के होए कोडी तो भाईया समाज को सिक्षा देवे के काजे हमने अधर्ती पे जनम लेके अनेक लीला करी है ऐसी ही इन में से एक सुदामा चरित की लीला है जामे जब गुरु माता सुदामा भाईया को और मोकु चना दीनी थी जब हम लकडी भी इन वे जंगल में गए तो मेरे या मित्र ने भूल से एक भूल कर देई मेरे हिसा के चनन कू जब या कू जोर की भूख लगी तो याने ही पाली नो पर भीया जो कछू भयो वाए देख के मुई बड़ो कस्ट भयो तेने इतने दिनन से मेरी सुद क्यो नहीं लई बड़ो कस्ट है रोय तेरी ये दसा देख के बुलिये श्री हरी भगवाने की सीस पगान जगातन पे प्रभु जाने को आहे बसे के ग्रामा धोती फटी सी लटी दुपटी अरू पाए उपा नहीं की नहीं सामा द्वार खड़ो दुज दुरवल एक रयो चकिसों वसुधा अभिरामा पूछत दीन दयालको नाम बतावत आपन नाम सुधामा एसे बिहाल बिवाइन सोंपग कंटक जाल लगे पुन जुए भाई महा दुख पायो सखा तुम आए इते न किते दिन खोए देखे सुधाम की दीन दसा करुणा करके करुणा निधी रोए पानी परात को हात छुयो नहीं नेनन के जलसों पग धोए तो देखो स्री सुधामा जी महाराज द्वारिकादीस के पास पहुँच गए द्वारिकादीस ने स्री सुधामा जी को अपने राज सिंहासन पर बिठाया और स्री सुधामा जी के चरण पखारे चरणों का पूजन किया और स्री सुदामा जी महराज की सभी रानियों से सुन्दर सुन्दर सेवा करवाई सभी रानियों को बताया कि ये हमारे वजपन का सखा है हमारा लंगोटिया यार है हमारे हिर्दे का हमारे जिगर का टुकडा है तो देखो अब स्री सुधामा जी महाराज बैठे हैं और द्वारे का अधीस श्री सुधामा जी का हाल चाल पूछ रहे तो आईए हम भी एक भाव के मात्यम से स्री सुधामा जी के साथ द्वारे का है अरे भईया तू इतनी दिनन बाद मोंसे मिलवे आयो है अब तु यो बता तिरो ब्या भ्या भयो है कि ना भयो अभी नहीं हुआ अरे भया मैंने अभी समझाई कि मित्र से जूट ना बोले है भयो है तो मेरी भावी ने मेरे काजी कच्छु भेजो ना है नहीं भेजा कच्छु तो भेजो है गो ऐसो ना है सके मैं अपनी भावी को प्यारो देवर हूँ नहीं भेजा है लाला तेरी चोरी की आदत गई नहीं देख ले काज चुपा रहे है कुछ नहीं कच्छु तो लायो है चल देम हो कूँ तो देखो इस प्रकार से द्वार काधिस ने लीला और वारता लाप करते हुए सुदामा जी ने जो पोटली अपनी बगल में छुपा करके रखी हुई थी वही पोटली सुदामा जी ने निकाल करके सारी दुनिया को भरी सभा को दिखाई और उस पोटली में से चावल जो सुदामा जी लेकर के आए थे जो सुसीला ने दिये थे वही चावल दौरिक अधीस ने खाए और जैसे ही एक मुठी खाई तो समझ लो के मरत्यू लोक का जितना भईभव होता है जितना भी सुख संपत्ती होती है साव दे दिया सुदामा जी महराज को सब प्रदान कर दिया और जैसे ही दूसरी मुठी खाने लगे तो ही रुकमणी महराणी ने हाथ पकड़ लिया अरे महराज मुरत्यू लोक का सारा सुख पहले ही आप दे चुके हैं और ये ज़्यादा चावल मत खाओ महराज ये कच्चे चावल है तुम्हारे पेट में दर्द है जाएगो और दर्द है जाएगो तो फिर जल्दी से डॉक्टर भी नहीं मिले तो दौरिक अधीस ने रुकमणी महराणी का इसारा समझा और फिर एक ही मुठी खा करके सुदामा जी को दुनिया का सारा बैभव सारी संपदा सारा सुख प्रदान कर दिया विश्व कर्मा ने सुदामा पुरी का निर्मान किया सुसीला रानी बन गई और सुदामा जी दौरिका में ठाट से छपन प्रकार के भोग पा रहे हैं और दौरिक अधीस अब पूछ रहे हैं कि बता मेरे यार सुदामा रे भाई धने दिना में आया बताओ मेरे यार सुदामा रे भाई घडे दिना में आया बताओ मेरे यार सुदामा रे भाई धने दिना में आया पता मेरे यार सुदा मारे भाई खड़े दिना में आया पालक थारे जब आया करता रोज खेल की जाया करता बालक थारे जब आया करता रोज खेल के जाया करता बालक थारे जब आया करता रोज खेल के जाया करता हुई के तक रार सुदा मारे भाई घड़े दिना में आया पता मेरे यार सुदा मारे भाई घड़े दिना में आया अजय को सिव में आया मने सुना दे कुटम कहानी क्यों कर पड़ गई ठोकर खानी मने सुना दे कुटम कहानी क्यों कर पड़ गई ठोकर खानी मने सुना दे कुटम कहानी क्यों कर पड़ गई ठोकर खानी कि तोट की मार सुदा मारे भाई गड़े दिना में आया तोट की मार सुदा मारे भाई घड़े दिना में आया पता मेरे यार सुदा मारे भाई घड़े दिना में आया कर दोट की तोट से लकारा बाई लकारा सुदा में आया सब सब बच्चों का हाल सुना दे मिसराणी की बात बता दे सब बच्चों का हाल सुना दे मिसराणी की बात बता दे सब बच्चों का हाल सुना दे मिसराणी की बात बता दे सब बच्चों का हाल सुना दे मिसराणी की बात बता दे क्यों गया हार सुदा मारे भाई घड़े दिना में आया क्यों गया हार सुदा मारे भाई घड़े दिना में आया बता मेरे यार सुदा मारे बना मेरे यारे सुदा मारे बैगडे दिना मेरे आया इब भी आ गया ठीक बखत पे आ जा पे जा मेरे तखत पे इब भी आ गया ठीक बखत पे आ जा पे जा मेरे तखत पे उजिगरी यारे सुदा मारे भाई घडे दिना मेरे आया बता मेरे यारे सुदा मारे भाई घडे दिना मेरे आया बता मेरे यारे सुदा मारे भाई घडे दिना मेरे आया बता मेरे यारे सुदा मारे भाई घडे दिना मारे भाई घडे दिना मेरे आया तो देखो इस प्रकार से द्वारिका धीस ने स्री सुदा माजी महराज का हाल चाल पूछा और स्री सुदा माजी महराज के जीवन में आनंद कर दिया स्री सुदा माजी महराज सुदा मापुरी में पधारे और सुसीला के साथ भगवान के आसीरवाद से आगे का जीवन खोब सांसारिक सुख भईभव के साथ खोब आनन्द से जिये भगवान का प्रेम और आसीरवाद और भक्ती सदां सरवदा सुदामा जी के जीवन में बनी रही तो देखो ये जो स्रीमत भागवत कथा का आयोजन हो रहा है हम सब लोग जानते हैं कि ये दिब्ब आयोजन हो रहा है और इस आयोजन के हमारे यजमान स्री राजकुमार सिंग ठाकुर एवं स्री रेखा सिंग और उनके सारे मालवच्चे नातेदार विस्तेदार मालगूपा तो आयोजन की परंपावन धरा पर ये आयोजन हो रहा है तो देखो यहां आयुत्यामे रामजी के दरवार में भागवत के माध्यम से कनया के माध्यम से जैजेकार हो रही है तो आईए अवध में हो रही जैजेकार तो आईए हम लोग रामजी के प्रांगण में खोब नाचे जूमे गाएं आनंद मस्ती करें और द्वारिका धीस भगवान के साथ द्वारिका धीस भगवान का पूजन करें स्री सुदामा जी महराज का भी पूजन करें साथ में रुक्मिडी महरानी का भी पूजन करें और खोब जैजेकार करें हम्हम्हम्हम् अवद में हो रही जैजेकार अवद में हो रही जैजेकार अवद में हो रही जैजेकार देख के राम लला का मंदिर देख के राम लला का मंदिर सनमन हरज अपार अवद में हो रही जैजेकार अवद में हो रही जैजेकार अवद uwagę से की जैजेकार अवद में हो रही जैजेकार एट चल्न करें सुबसंकलबों का ये फल है सुबसंकलबों का ये फल है सुबसंकलबों का ये फल है स्रदा और भक्ती का फल है जो ती जले जब सात्य धरम की जो ती जले जब सात्य धरम की जो ती जले जब सात्य धरम की क्योन मिटे अंदखार आवद में हो रही जै जैकार अमद में हो रही जै जैकार में हो दी जैके जैकार ये ज्मद में हो रही जैकार टी जैकार में हो ती जह जैकार डlden जैकार तुबस जैकार उलाव हो प्रक्ता तो देखो ये द्वार का दीस और रुक्मणी महारानी सुदामा जी हमारे सामने बैठे हुए हैं तो जो भी माता भेन भाई बंदू यहां आ करके इनके चरण स्पर्स करना चाहे स्री सुदामा जी महाराज के चरणों में कुछ भेंट पूजा चड़ाना चाहे वो बिल्कुल सरम हया छोड़ करके क्योंकि भगवान के सामने जाने में कोई सरम नहीं होनी चाहिए भगवान के सामने जाने में पूजा करने में चड़ावा चड़ाने में जिसको सरम आती है उसके करम जो है फूट जाते हैं तो अपने करम मत फोड़ो भगवान के पास आ करके भगवान के चरणों का इसपर्स करो द्वारी का धीश से प्राड़्थना करो और अपने जीवन को धन्य बनाओ तो जो भी माता वहनवाई बतू आना चाहते दो दो चार चार चले आएं और भगवान के धर्सन करके अपना जीवन परम पावन बनाएं मंगल नाम अ मंगल हारी मंगल नाम अ मंगल हारी लखन सिया संग अवध बिहारी लखन सिया संग अवध बिहारी लखन सिया संग अवध बिहारी सीस चुखाएं स्री चरणों में सीस चुखाएं स्री चरणों में बैठ बवन कुमार अवध में हो रही जै जैकार अवध में हो रही जै जैकार अवध में हो रही जैकार कर दो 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 अदभुत लीला अदभुत सोभा एसा मंदिर और न देखा एसा मंदिर और न होगा जनमा नस क्या देवी देवता जनमा नस क्या देवी देवता करते यही मिजार अवध में हो रही जेजेका अवध में हो रही जेजेका अवध में हो रही जेजेका आवध में हो रही जेजेका आवध में हो रही जेजेका कर दो कर दो सांत हरी दरसन की बेला सांत हरी दरसन की बेला संतो भखों का लगा है देरा संतो भखों का लगा है देरा संत भखों का लगा है देरा राम लला की बांकी जहां की राम लला की बांकी जहां की नमन करे संसार अवध में हो रही जे जेकार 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 जे जे स्री राधे श्यां तो देखो भगवान स्री राम की नगरी में अवध में आयुद्या धाम में आयुद्या की परंपावंधरा पर भगवान स्री कृष्ण की कथा से स्रीमत भागवत कथा से राम जी की और हमारे कनियां की और भगवान के साथ हम सभी की जैजेकार हो रही है आनन्द हो रहा है तो हमारे मज्ज़ में द्वारिका जीस हैं रुक्मनी महरानी हैं और स्री सुदामा जी महराज हैं तो देखो आज चूंके विस्राम दिवस है और विस्राम दिवस में आनन्द तो होना ही चाहिए और वैसे भी अब तो होरी का समय भी बहुत नज़दीक हैं तो हमारे ब्रज में तो होरी तो वैसे भी हमारे ब्रज में तो जो होरी होती है उससे महीनों पहले ही होरी खेलना प्रारम कर देते हैं हमारे ठाकुर जी भूलों की होली होती है लडूों की होली होती है तो यहां भी आप सभी को भूलों की होली खिलाई जाएगी हमारे यजमान परिवार की तरब से आप सभी के ऊपर खुस्पों की वरश्टी की जाएगी और हमारे द्वार का धीस रुक्मनी महरानी के साथ में आपको नित्य के माध्यम से आनन्द प्रदान करेंगे आपके जीवन को धन्य बनाएंगे तो आईए होली के अंदर प्रवेश करें और होली के गीत का भजन का हम लोग आनन्द लें और द्वार का धीस के दर्सन करके अपने को धन्य बनाएं तो बड़ा सुन्दर ये भाव है कि अईधमे बनाएं जालो तो अपने की रही है नाज 여्कि फूरा की बचन अटेखलते वहां व्राम तो आई ये बड़ा सुन्दर भाव है ये होली का तो हम ठाकुर जी के साथ में द्वारिका धीस के साथ में होली के रंग में हमारे यजमान परिवार आपके उपर पुस्पों की वरष्टी करेंगे आनन्द प्रदान करेंगे तो रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके होरी को हो रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके होरी को हो रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके होरी को हो रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके होरी को हो रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके होरी को बहानों करके होरी को रस्या रोज मेरे घर्यावे बहानों करके होरी को होरी के रस्या की बहानों करके होरी को आधी रात कूँ आवे सखी तो वाले बाले के संग आधी रात कूँ आवे सखी तो वाले बाले के संग आधी रात कूँ आवे सखी तो वाले बाले संग माखन मेरो खाए गए उसारो में तो है गईत माखन मेरो खाए गए उसारो में तो हो गईत हो रसिया रोज मेरे घर आवे वहानों बरके हो दीओ धुरसियां रोज मेरे घरे आवे वहानों करके होरी को फागुन में मेरे घर में आए गया मोगू कर दिया तुद फागुन में मेरे घर में आए गया मोगू कर दिया तुद भागुन में मेरे घर में आए गयो भूपू कर दियो तन चुपके से आए बाह मरोडी भूपे मल दियो रंग चुपके से आए बाह मरोडी भूपे मल दियो रंग पुरसिया गुचेला वरसिया रोज मेरे घर मेरे बहानों करके होनी को कर दो कर दो बरसानी में आयो खेलन गौलबाल की संग बरसानी में आयो खेलन गौलबाल की संग बरसानी में आयो खेलन गौलबाल की संग लट मार के याहे भगाओ उतर जाए सब भंग अर लट मार की जाए भगाओ उतर जाए सब भंग रसिया रसिया रूज मेरे घर आवे बहानो करके हूरी को करके हो री को रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके हो री को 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 रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके हो री को रसिया रोज मेरे घर आवे राभानों करके हो रिको कि अवे राभानों करके हो रिको रहा है जै जै स्री राधेश्यां तो रसिया रोज मेरे घर आवे बहानों करके होरी को तो देखो भगवान समस्त ब्रजांगनाओं के यहां समस्त ब्रजवासियों के यहां अनेकों प्रकार के बहाने डूण डूण करके चाहे होरी का बहाना हो चाहे दीपावली का बहाना हो और चाहे और किसी उत्सब का बहाना हो भगवान कोई भी बहाना नहीं छोड़ते आनंद प्रदान करने में तो ब्रज में बड़ा आनंद है कहते हैं कि जीवन बहुत सुन्दर है जीवन बहुत सुन्दर है लेकिन क्या करूँ मुझे जीना नहीं आता मेरे गुबिंद की कथा में बहुत आनंद है बहुत रस है पर क्या करूँ महराज मुझे पीना नहीं आता संसार में कोई किसी की खाल पर मर गया तो कोई किसी की मधमस्त चाल पर मर गया तो कोई किसी के गोरे गाल पर मर गया तो कोई किसी के काले बाल पर मर गया तो कोई किसी के माल पर मर गया लेकिन ब्रिंदावन के रसिक जन कहते हैं भाईया जिन्दा तो वही है संसार में जो मेरे नंद के लाल पर मर गया मेरे नंद के लाल पर मर गया इरादे रोज बनते हैं मगर तूट जाते हैं हमारे स्री राजकुमार सीग जी की कथा में वही आते हैं जिने हमारे बांके बिहारी बुलाते हैं जिने हमारे रमण बिहारी बुलाते हैं जिने हमारी भरसाने वाली बुलाती हैं तो देखो जैसा के हम सब लोग जानते हैं आज विस्त्राम दिवस हैं और विस्त्राम दिवस में कई कथाएं हैं और कई कारेक्रम हैं जो पूरे करने हैं और देखो सबसे खुसी की बात तो ये है कि इस आयोजन में इस कथाँ में तो देखो सबसे आनन्द की बात और सबसे खुसी की बात तो ये है कि इस आयोजन में हमें भी बहुत आनन्द आया और आप सभी को भी बहुत आनन्द आया हमारे सामने संत बैठे हैं जो के यहां से कुछ ही दूरी पर कुछेरा बाजार है स्री हनुमान जी महराज का मंदिर है तो वहां हम भी गए थे कलस यात्रा लेकर के और हनुमान जी महराज के परंपावन दर्सन से ही इस कथा का शुभारम हुआ और तब ही हनुमान जी महराज की क्रपा से ही इस कथा में आनन्द जो है बढ़ता ही चला गया तो देखो संत भगवान सामने बैठे हैं उन्होंने भी जादा नहीं तो कम से कम सायद आज दूसरी या तीसरी बार आए दूसरी बार आए तो भगवान की कथा सुनने के बाद हनुमान जी महराज की कुछ प्रेरणा ऐसी हुई संत भगवान के अंदर के संत भगवान भी चाहते हैं कि अगले साल मार्च में अगले साल मार्च में वही हनुमान जी के मंदिर पर कुछेरा में स्रीमद भागवत की कथा का आयोजन हो कथा करने के लिए हम सभी संत भ्रामण आएं और आप सभी माता भेन भाई बंदूओं का उसमें थोड़ा थोड़ा तन से मन से धन से सहयोग हो तो बड़ा दिब्ब्य आयोजन होगा बहुत अच्छी बहुत सुंदर बहुत बड़ी कथावी हो जाएगी और बल्ले बल्ले हो जाएगी आपके छेत्र का आपके समाज का कल्यान होगा तो ऐसी संत भगवान की इच्छा है जो के उन्होंने प्रकट करी हमने आपके कान में डाल दी क्योंके वो बिचारे एक-एक करके किसको बताते फिरते भाई तो देखो अभी कोई डेट फाइनल नहीं है तो अगले मार्च में जब भी डेट होगी आप सबको सूचना कर दी जाएगी बता दिया जाएगा और आप सभी माता वेनों के सभी भाई बंदूओं के थोड़े थोड़े सहयोग से संतों के पास क्या होता है संतों के पास तो भगवान के नाम का धन होता है जो के आपको दे सकते हैं बाकि आपके पास थोड़ा संसार का धन होता है तो उस धन में से है कुछ अंस यदि हम भगवान की सेवा पूजा में दान धर्म सतकर्म में लगाएं तो फिर उसी से हमारा उद्धार हो जाता है कल्यान हो जाता है तो और भी किसी माता भेन भाई बत्व का मन हो कभी भी कहीं भी कथा कराने का चाहे राम कथा हो चाहे सिव कथा हो और चाहे भागवत की कथा हो या भक्तमाल की कथा हो गुर्देव भगवान की क्रिपासे उनके आसीरवाद से ये बालक सभी कथाओं को करने में समर्थ है केवल और केवल गुर्देव भगवान के और संतों के आसीरवाद की बदोलत तो आप कभी भी याद कर सकते हैं आज व्यास पूजन भी होना है और व्यास पूजन के बाद हमारे यजमान परिबार का भी स्वागत सम्मान होना है और आप सब के लिए भी सुभासी सोने हैं तो देखो सुगामा चरित्र के बाद में हैं भगवान द्वार का अधीस कुरूख खेत्र में गए वहां सूर्य ग्रहन के अवसर पर ब्रह्म कुंड में हैं सभी द्वार का वासियों को इश्नान कराया पवित्र कराया और वहीं पर फिर सारे ब्रजवासी सारी ब्रजांगना हैं बरसाने वाली किसोरी स्री राधिकारानी नंद बाबा मैया यसुदा वसुदेव देव की सारे ब्रजवासी कनया से मिलने द्वार का धीस से मिलने हैं कुरूख खेत्र में पधारे लाखों करूडों बड़े बड़े संत महात्मा आये कुम्ब जैसा वातावर्ण हो गया महीनों वहां कथा सत संग चलता रहा और आनंद होता रहा ततपस्चात भगवान ने अपनी बहन का माने सुभद्रा का विवाह अरजुन के साथ में संपन कराया भोले वावा और भसमा सुर की तपस्या का चरित्र है भसमा सुर ने भोले वावा को प्रसंद करके वरदान ले लिया और फिर उसी वरदान का दुर पयोग भोले वावा के उपर करने जा रहा था तो भगवान स्री हरी ने भोले वावा को बचाने के लिए मोहिनी रूप धारण किया और भस्मा सुर को भस्म कर दिये बोलिये मोहिनी भगवान की भगवान की ही प्रेरणा से यदवन्स को स्राप लगा है बड़े बड़े रिसी महात्मा आये हुए हैं और सबसे खतरनाक रिसी महात्मा है हमारे स्री दुरवासा रिसी तो साम्ब आदी पुत्रों ने दुरवासा आदी संतों के साथ हसी मजा किया तो संतों ने कहा कि तुम्हारा सत्या नास हो जाएगा तुम्हारे पेट से ऐसा मूसल पैदा होगा कि इसी मूसल से तुम्हारा साब बंस जो है समाप्त हो जाएगा तो देखो उसी मूसल के मात्यम से एरका नाम की घास उत्पन हुई और जब यादवों में आपस में ही लड़ाई जगड़ा हुआ तो उसी घास से एक दूसरे में मार करके सब मर गए और आगे फिर स्री धत्तात्रे जी महराज के चोबीस गुरुवों का प्रसंग है बड़ा ही आनंद प्रदान करने वाला है बोलिए स्री धत्तात्रे भगवान की तो समय के अभाव में हम लोग इन प्रसंगों का केवल स्मरण कर रहे हैं इनको प्रणाम कर रहे हैं अब विस्तार से यदी कथा सुनी जाए या देखी जाए या पढ़ी जाए या लिखी जाए तो इसका कोई पार नहीं है क्योंके हरी अनंत हरी कथा अनंत गाव है वेद पुरान सब संता तो भगवान और भगवान की कथा का कोई अन्त नहीं है तो स्रीमत भागवत कथा का अंतिम इश्लोक तो हम बाद में बोलेंगे जब यहां से उठने वाले होंगे लेकिन उस से पहले एक और सुंदर जूमने वाला भाव हो जाए और तत पस्चाद जो है हमारे यजमान परिवार और आप सब तयार रहें आपको अवसर मिलेगा मौका मिलेगा यहां हमारे पास आने का और देखो पूरे साथ दिन से हम आपको मीठी मीठी प्यारी प्यारी भगवान की कथा सुना रहे हैं तो आज आपके पास भी सुंदर मौका है सुंदर अवसर है कि आप भी यहां आकर के जिसने आपको कथा सुनाई है उसके पास आकर के दर्सन करें स्रीमत भागवत भगवान का इसपर्स करें स्री सुकदेव जी महाराज को स्री व्यास जी महाराज को मांके विहारी लाल्जू को तिलक करें और यदि कोई स्रद्धा है कोई भाव है तो यहां अरपन करें और प्रणाम करके फिर अपनी जगे जाएं और तत पस्चात जो है फिर आपको प्रसाद भी मिलेगा और आप आनंद से घर भी जाएंगे तो आएए अब एक बड़ा सुंदर सा प्यारा सा होली का भाव हम लोग स्रबन करें और फिर जो है व्यास पूजन करेंगे सुकदेव पूजन करेंगे कि भी मिलेगा खिलाल स्याम तेरे मंदिर में ओलीया में उडेर गुलाल स्याम तेरे मंदिर में उलिया में उडेर गुलाल, स्याम तेरे मंदिर में उलिया में उडेर गुलाल, स्याम तेरे मंदिर में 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 कानूला तेरे मंदिर में उलिया में उडेर गुलाल, स्याम तेरे मंदिर में हाँ हो लिया में उडेरे गुलाल, स्याम तेरे मंदिर में में तेरे मंदिर में कर दो स्याम तेरे मंदिर में स्याम तेरे स्याम तो आया लिजा वां सीरा दें हो आए रसिया हरे मोरा बने आए रसिया हरे आए रसिया मोरे बने आए रसिया हो बरसाने की मोरे गुटी पे मोरे बने आए रसिया हो बरसाने की मोरे गुटी पे मोरे बने आए रसिया हो बरसाने की मोरे गुटी पे मोरे बने आए रसिया आयो रसीया, मौर बने आयो रसीया को बरसा ने की मोर, पुटी मे मोर बने आयो रसीया कि दिखेगे पूरी ना था एक दिन मोनी राधारानी दो दिन से ना मिले बिहारी दो दिन से ना मिले बिहारी तिना स्था मुसंतर दरसर की प्यासी अदिया हाँ बिना स्याम संदर दरसल की व्यासी में जीया बरसाने की मोर कुटी में मोर बन आयो रसीया बरसाने की मोर कुटी में मोर बन आयो रसीया बरसाने की मोर कुटी में मोर कुटी में मोर बन आयो रसीया कर दो कर दो कर दो दो मोरा बन गए मदन मुरारी या जब पे रीजे सक्या सारी या जब पे रीजे सक्या सारी या जब रीजे सक्या सारी या जब रीजे सक्या सारी बरसाने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया बरसाने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया बरसाने की मोर बन आयो जब रसिया जब रसिया जब रसिया जब रसिया जब रसिया बरसाने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया बरसाने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया बरसाने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया मोर बन आयो रसिया मोर बन आयो रसिया मोर बन आयो रसिया बोल मोर भगवान की द्वारिका धीस भगवान की जै जै स्री राधेश्याँ तो देखो भगवान मोर भी बने हैं अपनी राधारानी को मनाने के लिए भगवान मोर भी बने और बरसाने में मोर कुटी पे भगवान ने बड़ा सुंदर नित्य किया बरसाने वाली राधेकारानी को मनाया और मोर के मयूर के नित्य की जो लीला है उसे भगवान ने संपन किया और मयूर का रूप धारन करके भगवान ने हमें दिब्य मोर भगवान के रूप में सुंदर दरसन प्रदान किये तो ये भी एक दिब्य लीला का ही दरसन था तो आईए वह हमारा यजमान परिवार हमारे पास आजाए जो भी इस कथा के मुख्य आयोजक हैं स्री राज कुमार जी हैं स्री राजेश जी हैं और भी जो भाई बंदू हैं नातेदार रिस्तेदार हैं वो सब ही एक एक दो दो करके जहां भी हैं जल्दी से जल्दी ही व्यास पीट पर आजाएं उपर मंच पर आजाएं तो राज कुमार जी और रेखारानी और जितने भी मुख्य यजमान परिवार हैं सब लोग हमारे पास में आजाएं और सब से पहले हैं स्रीमत भागवत भगवान का सुकदेव भगवान का व्यास भगवान का और स्री सूत जी महराज का तिलक करें तो देखो हमारा मुख्य यजमान परिवार हैं स्रीमत भागवत भगवान का और स्री सुकदेव जी महराज का व्यास जी महराज का पूजन कर रहा है उनका तिलक कर रहा है ये अवसर ये मौका आपको भी मिलेगा कि यदि आप यहां आना चाहें और आकर के भागवत भगवान को प्रणाम करें हमें भी राम राम करें और फिर से अपनी जगे पे जाके बैठ जाएं तो आए ये यजमांजी का पूजन कराएं ओम मंगलं भगवान विष्णू मंगलं गरुडद्वज मंगलं पुंडरी काक्ष मंगलायत तनुहरी तदेव लगनं सुधिनं तदेव तारावलं चंद्रवलं तदेव विद्यावलं दैववलं तदेव लक्ष्मी पते तेंग्रे युगं स्मरामी लावस्ते सांजयस्ते सांकुतस्ते सांपराजय येसामिंदी वरस्यामु हिर्दयस्तो जनार्धन यत्र योगि स्वरकृष्णु यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र स्रीर विजयु भूतिर द्रुबा नीतिर मतिरमम तो देखो इस प्रकार से हमारे मुख्य यज्मान जी ने व्यास पूजन किया और भागवत भगवान का पूजन किया तो आपके अंदर भी जिस माता भेन भाई के अंदर सची स्रद्धा है जूटी नहीं जवर जस्ती नहीं सची स्रद्धा हो भाव हो के हमें भी मंच पे जाना चाहिए और भागवत जी का पूजन करना चाहिए वही माता भेन भाई बंदू एक-एक दो-दो करके जल्दी आए और हमारे संगीत तक मीठे एक आद भजन सुनाएंगे इतनी देर में आप सभी को मौका मिल जाएगा यहां आने का एक और लाव है कि आप जो है कभी ब्रिंदावन जाओ या कथा के लिए कोई योजना बनाओ तो आपको एक एड्रेस कार्ड जिसमें ब्रिंदावन का निवास पता, फोन नम्मर आपको सब कुछ मिलेगा ताकि आपको किसी प्रकार की कोई असुविधाम न हो तो आएए व्यास पूजन करते हुए मीठे भजनों का आनंद लें हर हर की कथा सुनाने वाले प्रभु की कथा सुनाने वाले तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा हर की कथा सुनाने वाले तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा कर दो हम भूल रहे थी बन में बल खूब एठी थी बन में ओ राह बताने वाले तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा हर की कथा सुनाने वाले हर की कथा सुनाने वाले तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा तुम को लाखों प्रणा दुम को लाखों प्रणा हम्री कर्भी से का प्याना जा रही दियम के ग्वाला उने कर्भी से का प्याना जा रही दियम के ग्वाला हो अम्रत पिलाने बाले हो सुदा पिलाने बाले तुम कुला खो प्रणा हरी कथा सुनाने बाले तुम कुला खो प्रणा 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 तुम घट घट अंतर यामी, हम पत्त आउने आध्यामी तुम घट घट अंतर यामी, हम पत्त आउने आध्यामी हो दरस कराने वाले, हरी का दरस कराने वाले तुम को लाँखों प्रणाम, तुम को लाँखों प्रणाम हरी की का दाँखों प्रणाम, तुम को लाँखों प्रणाम तुम को की का दरस कराने वाले, हम जो प्रणाखों प्रणाम प्रणाम टार श explanation यामी प्रास भी और तुम को लाने आप पनुम झाले तुम को राखों प्रिणाम प्र्म प्रास का दख्यsti बड़िंद प्रणाव रख yशनाम हम पर तेरा क्या पामें वस शीच जुगा यहीं कामें हम पर तेरा क्या पामें वस शीच जुगा यहीं कामें वो मुक्ति दिलाने वाले हैं वो क्या ने कराने वाले हर की कता सुनाने वाले हरे की कता सुनाने वाले तुम को लाँखों प्रणा शर्मिया नौक हाब हाब जा की अर्मा नही डालप बीट फुम को खा राऽ आसे राव慢慢 थो भ्लप को अर compartment जाम नहीं को को है वॉणाद हर की कथा सुनाने वाने तुम गुला तुम गुला तुम गुला को प्रणा को प्रणा तुम गुला तुम गुला को प्रणा तुम गुला को प्रणा मुलि सत गुर्दे भगवाने की जै हुर गरते हो तुम कनहिया हुर मेरा नाम हो रहा है हुर मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है हुर मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम कनहिया मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है क्रपा सब काम हो रहा है काम हो रहा है हुर मेरा झाप क्पा रहां ट्ष ग्रॉव्द काम हो रहा है और आप की काम हो रहा है प्रवाद की बेना ही मेरी नाब चल रही है पतवार की बिना ही मेरी नाब चल रही है हेराँ है जमाना मर्जिल भी मिल रही है हेरान है यमाना मर्जल भी मिल रही है करता नहीं में कुछ भी मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम कनया मेरा नाम हो रहा है थेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है करते है तुम सार हो जो मेरे किस जीज की कमी है किस जीज की कमी है किसी और चीज की अब दरकार भी नहीं है पिरे साथ से गुलाओं गुलपान हो रहा है करते हो तम कनिया मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है करते हो तम कनिया मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रपा से सब काम हो रहा है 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 मुलि भागवत भगवान की स्री राधे स्री राधे स्री राधे जै जै स्री राधे तो देखो बस अब थोड़ा सा ही समय आपके पास है फिर हम लोग अंति मिश्लोक बोल करके और आरती करेंगे भागवत भगवान की तो थोड़ा सा समय है इसमें आनन्द ले लो नाच लो जूंग लो गालो और फिर हम लोग आरती करेंगे प्रसाद लेके अपने अपने घर जाएंगे तो होलिया में उड़े गुलाल स्याम तेरे मंदिर में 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 स्याम तेरे मंदिर में आ श्याम तेरे मंदिर में होलिया में उड़े गुलाल स्याम तेरे मंदिर में दोनो हातों भागे गोरिया रंग अवीर कुलाल उणाए दोनन अवीर कुलाल उडाए काला खाला रंग लगाए काला खाला रंग लगाए काला कर दे आज श्याम तेरे मंदिर में काला कर दे आज श्याम तेरे मंदिर में काला कर दे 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 श्याम तेरे मनदिर मंदिर में हागुन की ग्यारस को मेला हागुन की ग्यारस को मेला होता है ये बड़ा अलबेला होता है ये बड़ा अलबेला होता है ये बड़ा अलबेला नाच दे दे ताल श्याम तेरे मंदिर में होता है ये बड़ा अलबेला श्याम तेरे मंदिर में होता है ये बड़ा अलबेला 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 होता है ये बड़ा अलबेला अलबेला दोलक जाज मजीरा बाजे दोलक जाज मजीरा बाजे भक्तों की भी तोली नाचे मिलके मचाई थमाल श्याम तेरे मंदिर में गुलिया में उड़े रे गुलाल श्याम तेरे मंदिर में श्याम तेरे मंदिर में, कानूडा तेरे मंदिर में बुरिया में उड़े रे गुलार, श्याम तेरे मंदिर में श्याम तेरे में बांके बेहारी की सोबा है न्यारी संग में बेठी भान तुलारी हक्त करें जे जेकार स्याम तिरे मंदिर में हक्त करें जे जेकार स्याम तिरे मंदिर में हुलिया में उड़े गुलाल स्याम तिरे मंदिर में हुलिया में उड़े गुलाल स्याम तिरे मंदिर में हुलिया में उड़े गुलाल स्याम तिरे मंदिर में हुलिया में जेकार स्याम तिरे मंदिर में है स्याम तिरे मंदिर में तो देखो इस प्रकार का आनन्द स्रीमद भागवत के साथ दिन के इस आयोजन में होता है तो जैसा के हम सब लोग जानते हैं ये स्रीमद भागवत कथा का दिब आयोजन हमारे स्री राजकुमार सिंग, स्रीमती रेखा सिंग, भेन सिवकुमारी, स्री राजेस सिंग, रेनु सिंग, और बालक, उधम सिंग, उन्नती सिंग, राजन सिंग, गुडिया सिंग, सक्ती कुमार सिंग, गोल्डी सिंग, अरुन प्रताप, एवं कुसुम जी, दामाद पक् श्री देश राज सींग जी और अमित सींग जी और भी बहन भानूमती भांजे देवेंद्र सींग जै सींग प्रधान फन्नेपुर फत्तेपुर सुल्तानपुर उसका मव तो देवेंद्र सींग जै सींग राम सींग प्रधान अमक हादुर सींग माता प्रसाद सींग राहुल सींग और मुहम्मद जलील खां मुहम्मद रफीक खां भी इस आयोजन में तनमंधन से हैं सेवा सहयोग करके खोब आनन ले रहे हैं अरजुन सींग और राजू प्रधान जी बलिया पलिया तो पलिया और बलिया आप जोड़ लो भई तो देखो इन लोगों का इसमें विसेश सहयोग है तन से मन से धन से इसलिए ये आयोजन आज संपन हो रहा है और हमें भी बड़ी प्रसंदता है कि ऐसा दिब्य आयोजन हुआ ऐसी दिब्य कथा हुई अयुध्या धाम में हुई तो और भी जो माता भेन भाई वंदू आगे पीछे हैं कभी भी कथा कराना चाहें या ब्रिदावन आना चाहें वो हम से है काड के मात्यम से या राज कुमार जी के है परिबार के मात्यम से आप जो है संपर्क कर सकते हैं तो आपके यहां भी ये आनन्द होगा तो सबसे पहले हम अपनी इस कथा के यजमान परिबार को बहुत बहुत शुब कामना बदाई मंगल कामना प्रदान कर रहे हैं और तत पस्चात आप सभी स्रोता जनों को साधू बाद मंगल कामना सुब आसीर बाद हम प्रदान कर रहे हैं क्योंकि यदि ही आप लोग नहीं होते तो हम क्या यहां टेंट पांडाल को कथा थोड़े सुनाते हैं तो आप लोगों ने इतनी बड़ी संख्या में आकर के इस आयोजन में कारिक्रम में चार चांद लगाएं तो आप भी बहुत बहुत धन्यवाद और शुब कामना के पात रहें तो आपके जीवन में भगवान दिन दूना रात चोगनी तरक्की करें और हम सभी के भोजन की चाई की नास्ते की जिन लोगों ने विवस्था करी जिन लोगों ने बनाया और जिनों ने परूस करके खिलाया उन सभी को भी हिर्दे से बहुत बहुत साधुवाद शुब कामना बदाई और हमारे साथ ब्रिंदावन से आये हुए हमारे संगीत जिनों ने हमारे स्वर को साधा संगीत को साधा और आप सभी को खोब आनंद से जुमाया नचाया आनंद प्रदान किया तो ऐसे हमारे संगीत को भी बहुत बहुत शुब कामना बदाई और जिनोंने इस प्रसारण यंत्र को लगाया के हमारी अवाज आप तक पहुँच रही है तो इस यंत्र वालों को मायक वालों को भी बहुत बहुत बदाई शुब कामना और जिनोंने ये बिजली इत्यादी की विवस्था करी है इस आयोजन में उनके लिए भी आसिरवाद है और देखो ये जो कथा हो रही है या आगे पीछे की जो भी कथाएं होती है वो सभी कथाएं आपको यूट्यूब में देखने को मिल जाएंगी तो यूट्यूब में लाइव करने वाले हमारे कैमरे वाले भाई सब इनको भी बहुत बहुत बढ़ाई शुबकामन तो आप कभी भी अपने मूबाइल में यूट्यूब निकाले और कृष्णा भक्ती रस लिखें सर्च करें तो आपको हमारा चैनल मिलेगा और आपको ये कथावी मिलेगी ये जो साथ दिन कथा हुई है ये कथा भी मिलेगी और उसमें हम देखें चाहें न देखें लेकिन आप जरूर दिखोगे क्योंकि आपके ऊपर भी तो खोग कैमरा चला है न भाई तो आप भी अपने आपको देखें औरों को भी दिखाएं और और देखो हमारे आचार जी जिनोंने प्रात है काल पूजन कराया हमारे यजमानों का और बाकी पूजा पाठ का जो भी कार रहे है वो देखा तो आचार जी को भी बहुत बहुत शुबकामना और हमारे महेश चाचा जगत चाचा जो साक्षात भगवान ही बनाते हैं जहां की नहीं बनाते हैं वो साक्षात भगवान बनाते हैं आपने अनुभव किया होगा कि जितने भी स्वरूप ठाकुर जी के बने वो आप चाहे वीडियो में देखें और चाहे बिना वीडियो के सामने देखें वो साक्षात ठाकुर जी ही उसके अंदर उतार लाते हैं तो ये इनकी ही एक भाव भरी हुई प्रस्तुती है के किसी भी बच्चे में भगवान का आदान कर देते हैं साक्षात भगवान ही दिब्यदर्सन हमें प्रदान करते हैं तो ऐसे हमारे महेज़ जी को भी बहुत बहुत शुबकामना बदाई और भी जिन लोगों ने इस कथा में तन से, मन से, धन से, किसी भी प्रकार से सहयोग किया होगा उन सभी को हम आसिरवात दे रहे हैं, सुबकामना दे रहे हैं, बदाई दे रहे हैं और देखो, आपकी ऐसी कामना थी, कि पुझ राधिका जी भी एकाद दिन के लिए आ जाएं, तो और ज्यादा आनन्द होगा तो आपकी कामना की पूरती के लिए भगवान ने उन्हें भी यहां भेज दिया और राधिका जी भी हमारे मद्य में आई, उन्होंने भी हमें अपने आसीरवाद से, भाव से, उपदेश से आनन्दित किया साथ में हमारे इक भाई साब आए हैं, एक मैया आई हैं, तो उन्हें भी अयुद्ध्या में आकर के दर्सन करने का और कथा सुनने का सुभाग के मिला है उन्हें भी बहुत बहुत शुब कामना और हमारे सामने जो संत बैठे हैं, कुचेरा बाजार वाले तो देखो इनका भाव ये है कि अगले साल वहाँ हनुमान जी के चरणों में दिब्य स्रीमत भागवत का आयोजन हो और पूज्य महराजी उसकी विवस्था पकी करें और आप सब लोग थोड़ा थोड़ा जितना जिससे बन सके अपनी हैसियत के अनुसार सहयोग करें और हम सभी संत ब्राम्वन आ करके भागवत कथा का आयोजन करें तो यदि हनुमान जी चाहेंगे तो अवस्य होगा हमें संकल्प उत्पन करना चाहिए भाव जाग्रित करना चाहिए बाकी पूरा करने वाले तो राम जी है पूरा करने वाले तो भगवान है और भी भूल चूक से यदि कोई रह गया हो तो हम सब को बदाई दे रहे हैं सुबकामना दे रहे हैं साधुबाद और आसिरवाद दे रहे हैं आईए अब आरती करने से पहले स्रीमद भागवत कथा का अंतिम इश्लोग और तत पस्चात आरती करके प्रसाद लेके अपने अपने इधा इस्थान जाएंगे तो देखो कल प्रात है काल दस बजे कल प्रात है काल नो बजे हवन यक्य होगा तो जो भी माता बहन भाई बंदू यहां आकर के हवन यक्य में अपनी आहूती डालना चाहें वो आ सकते हैं तो कल प्रात है काल नो बजे से हवन यक्य प्रारंब हो जाएगा तो आएव अन्तिम श्लोक का उच्चारण करें नाम संकीरतनम यस्या नाम संकीरतनम यस्या सरव पाप प्रणासनम सरव पाप प्रणासनम प्रणामो दुखा समनह तम्नमामी हरिंपरम तम्नमामी हरिंपरम तम्नमामी हरिंपरम तम्नमामी हरिंपरम हर ये नमहाँ हर ये नमहाँ हर ये नमहाँ जे जे स्री रादे जे जे स्री सीतारा हर हर महाँ तो आईए भागवत भगवान की आरती करें और फिर कथा का विस्त्राम होगा आप सब प्रसाद लेके ही जाएंगे सबी अपनी अथाइस्तान खड़े हों भगवान की आरती करें आरती अति पावन पुरान की अरती अति पावन पुरान की थरम भगवत निर्मल सुखा मुखा बिगलित निगा मकल पफल आपरमान दस दारस मयापल आपरमान दस दारस मयापल अललीलारत देरस दिधान की आरती अति पावन पुरान की अधनम भगवत यानन जान खान की धरम भगवत यानन खान की कलमल मतन त्रताप निवार ने कलमल मतन त्रताप निवार ने सीवत सतत सकल सुखतारन समस दे हर चरत घान की आरती अति बावन पुरान की विसय बिलाच विमोह बिलाच विमल विराग विविक विकास ने भगवत यानन त्रताप रहे श्य प्रकास ने भगवत यानन त्रताप निवार ने प्रवहं सी मुझी मुझी उल्वास ने रस जहेए डिय रस राच विलास ने रस भगवत रस रात सो विलास नी मुकदी मुगी रत प्रेम सुदा सीने भगवी मु़ूगी रस रहेम प्रकास ने जनदिय सुजान की, आरतिय पावन खुरान की, धरम भगते वे ग्यान खान की, धरम भगते वे ग्यान खान की घरिपूरे गॉरं घरणा बतारं, सचार सारणा मुझगेत हारं, सदार संत भुप्यार बेल भवन भगते वे ग्यान खान की, धरम भबादी सईदन अमामी थमएब भाताँ भुम्य विद्याधरुण। भुम्य विद्याधरुण। भुम्य विद्वूं। जलेनी सिद्ली कर्णं पस्वरेवा भिवन्द्र्न। सब्सक्राइब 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 राज्य महाराज माधी पतमयम समंध पर्याय ही सरवाय शंधता परार्धादा समुद्री प्रयंत एकराडिति तदापी ससलोकु भीदो मरुता परविष्टारू मर्तसे वसंग्रही अविक्षीतस्या काम प्रिविस्वी दिवाहा सभासत इति हरी ओ तन्ना ननननाय विद मही, यसुदा ननननाय धी मही, तन्ना कृष्णा प्रचू दयात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्या श्री भाधुत प्रचोध यादिया सी वंतिकाम कुलचं पग पाठला जयी पुन्या गजात कर भीलरसाल पुस्पत विल्वाल प्रवाल तुलसी जलम अंजरी खिंपुझायामे जगधी स्वर में प्रसीदा नाना सुगन्ल पुस्पानिय था गालुत्भवानी चाह का देपुराङन प्रस्वातत्माध महाम मन्त्र पसपांजलेंन सामर प्यामि वुङन कि गिराजी भराज़ables पाउन सुतहन माने की राधार्वन वहरव्यल राधा व्होन झाल झाल